Hello dear students, you are welcome to my YouTube channel Rashid Anjum sir junior foundation. कैसे हैं भाई, क्या हाल चाल, सब ठीक ठाक? आप लोगों की पढ़ाई लिखाई कैसी चल रही है? फिर मैं live आ चुका हूं Compairing Quantities, जो कि आपके एनसीईआरटी का ये चैप्टर 8 है और यूं कह लो तो आज मैं compound interest को पढ़ाने वाला हूं। देखो लास्ट क्लास में मैंने आपको compound interest पढ़ाया था, जिसमें कुछ बातें आपको मैंने बताया और कुछ बातें बताना बाकी रह गया था, और आज अपन compound interest के सारे कॉन्सेप्ट्स को पढ़ के ख़त्म कर लेंगे। तो जहाँ तक कि क्लास को हम लोगों ने लास्ट lecture में छोड़ा था वही उसी से हम लोग आगे प्रोसीड करेंगे। लेकिन सबसे पहले आप मुझे ये बताएं कि क्या हमारी वॉइस और ऑडियो वीडियो आपको क्लियर है? अगर क्लियर है तो आप हमें जल्दी से बताएंगे। जो भी लोग यहाँ पे जुड़ रहे हैं सबसे पहले तो वीडियो को लाइक कर देंगे एंड एग्जैक्टली सभी जगह जो भी आपके जानने वाले हैं, भाई बहन, फ्रेंड्स, रिलेटिव, रिश्तेदार जो भी हैं जो क्लास एट्थ में हैं और एग्जैक्टली वो compound interest उनको पढ़ना चाहिए, तो आप उन्हें ज़रूर मेरे सेशन को शेयर कर देंगे। चलिए भाई बताओ कैसे हो आप सभी, सब ठीक ठाक? हाँ अच्छा, बच्चों का कमेंट्स आ रहा है। अस्सलाम वालेकुम सर, वालेकुम सलाम। आ, <laughs> चलो भाई चलो चीज़ों को शुरुआत किया जाए। तो ज़रा आप बताएंगे कि मैं कहाँ तक लास्ट क्लास में पढ़ा रखा था। Compound interest देखो बहुत ही मज़ेदार टॉपिक है। कुछ बातों को आ, हम लोग यहाँ पे थोड़ी सी रिवीजन डालेंगे और रिवीजन डाल करके फिर हम लोग शुरुआत कर लेंगे, आगे की चीज़ों को देख लेंगे। चलिए चलिए, हाँ क्लियर है गुरुजी। चलिए ठीक है भाई, आगे बढ़ जाते हैं और चीज़ों को देखते हैं कि यहाँ पे कैसे कैसे क्या था, क्या हम लोगों ने पढ़ा था, और उस तरीके से हम लोग आगे बढ़ते हैं। मैं आपको बता दूं कि कुछ बातों को मैंने compound interest में डिस्कस किया हुआ है और वो जो compound interest में आपको मैंने जो चीज़ों को बताया है वो आप ध्यान दे लीजिएगा। क्या है compound interest में, कहाँ गए सचिव जी? मोबाइल का वॉल्यूम बहुत ज़्यादा है, उसका कम कीजिए। देखिए वहाँ क्या आप वीडियो चला रहे हैं, उसका आवाज़ यहाँ आ रहा है। चलिए भाई, तो वॉइस क्लियर जा रहा है ना? ठीक है। असल में वो सचिव जी कोई वीडियो चला रहे हैं, देख रहे हैं, मस्ती कर रहे हैं, तो उसी का आवाज़ आ रहा था, मेरे को डिस्टर्ब कर रहा था, तो मैंने उनका बंद करवा दिया। अब ये देखो भाई, compound interest, exactly compound interest में कुछ फार्मूला को हम लोगों ने देखा था कि यहाँ पे प्रिंसिपल होता है, आपको तो ये पता ही है कि प्रिंसिपल होगा। प्रिंसिपल के बाद आपको और भी बहुत सारी चीज़ें यहाँ पे होती है। तो चलिए मैं यहाँ पे जो जो बातें हो रही है उन बातों को मैं यहाँ पे लिख देता हूँ। एग्जैक्टली प्रिंसिपल को अपन पी से रिप्रेजेंट करते थे, जो पैसा आपने किसी से उधार लिया। दूसरा प्रिंसिपल के बाद क्या होता था, तो प्रिंसिपल के बाद इंटरेस्ट होता था, लेकिन यहाँ पे जो हम लोग इंटरेस्ट पढ़ रहे हैं वो एग्जैक्टली कौन सा इंटरेस्ट पढ़ रहे हैं, तो सिंपल इंटरेस्ट नहीं पढ़ रहे हैं, यहाँ पे अपन Compound Interest पढ़ रहे हैं। तो उस Compound Interest के बारे में यहाँ पे आपको मैंने पढ़ाया भी था। तो चलिए Compound Interest को क्या चीज़ से रिप्रेजेंट करते हैं, तो सी आई से रिप्रेजेंट करते हैं। ये लो भैया आपका Compound Interest हो गया। फिर आपका अमाउंट आ जाता था, ये अमाउंट आपका कैसे आता था, तो आप एग्जैक्टली बोलते थे कि सर अमाउंट जो है ना वो आ जाएगा, किससे आ जाएगा, सुनो अमाउंट को सबसे पहले आप कैपिटल ए से रिप्रेजेंट करते हो, और ये कैसा आएगा, सर आपने तो बताया था कि प्रिंसिपल और सीआई को जोड़ दो तो फिर अपना अमाउंट आ जाएगा, तो हाँ मैंने बताया, तो अभी भी तो वही बोल रहा हूँ, बोलिए ठीक है, बताइए जल्दी से बताइए। हाँ वालेकुम सलाम, वालेकुम सलाम सचिव जी आज मजा ले रहे हैं, हाँ लग तो रहा है वही वही काम कर रहे हैं। <clears throat> चलिए बताइए बच्चों, बताइए एग्जैक्टली जल्दी से बताइए। यहाँ पे देख लीजिए आपको सारे बात दिख रहा है ना, यहाँ पे अमाउंट जो है वो आपको प्रिंसिपल प्लस सीआई हो गया, अमाउंट आपने देख लिया, अमाउंट Compound Interest प्रिंसिपल देख लिया। यहाँ पे कुछ रेट की भी बातें की जाती है और एग्जैक्टली जो रेट होता है वो क्या होता है, तो रेट को आप कैपिटल आर से प्रेजेंट करते हो, ये हो जाएगा आपका कैपिटल आर। बोलो बच्चों, कैपिटल आर से आप रेट को रिप्रेजेंट करते हो। तो कुछ बातों को हम लोगों ने जो जो पढ़ा था, मैंने आपको कहा था कि यहाँ पे डायरेक्ट आपका अमाउंट निकलता है और अमाउंट का फॉर्मूला आता है। अमाउंट का फॉर्मूला क्या आता है, तो P into one plus R by hundred और to the power exactly N आता है, ठीक है। तो amount is equals to P into one plus R by hundred to the power N. अब आपको कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए, यहाँ पे ए अमाउंट है, पी प्रिंसिपल है, आर रेट है, लेकिन एन के बारे में पता नहीं, तो मैं यहाँ पे आपको एग्जैक्टली एन के बारे में बता दूं। यहाँ पे जो टाइम होता है ना वो एग्जैक्टली डियर स्टूडेंट एन लेते हैं हम लोग, क्या लेते हैं, तो एन लेते हैं। तो यहाँ पे आपको ये बारे में पता चल गया। तो यहाँ डायरेक्ट ऐसा ही निकलता था। आप ये तो जानते हो कि एस आई का फॉर्मूला होता है डायरेक्ट सिंपल इंटरेस्ट निकल के आ जाता है, और वो सिंपल इंटरेस्ट आपका क्या निकलता है, तो आपका निकल जाता है P into R into T निकलता है। ये तो हो गया आपका सिंपल इंटरेस्ट, ठीक है, और बाई में आप हंड्रेड कर देते हो तो सिंपल इंटरेस्ट का पता चल गया। तो फिर सिंपल इंटरेस्ट पता चल जाता है तो आप अमाउंट निकाल देते हो कि प्रिंसिपल प्लस ऐसा ही कर लेते हो, बट डायरेक्ट आप Compound Interest में अमाउंट ही निकाल पाओगे, Compound Interest डायरेक्ट नहीं निकाल पाओगे। लेकिन हाँ एक बात तो ज़रूर है कि आप ये ज़रूर कह दोगे कि अगर सर हमें Compound Interest निकालना होगा तो वो हम लोग क्या करते हैं, तो अमाउंट में से घटा देते हैं। अमाउंट में से किसको घटाते हैं, तो प्रिंसिपल को घटाते हैं। तो ज़रा गौर फरमाना, देखना अमाउंट की वैल्यू क्या होती है, तो अमाउंट की वैल्यू P इंटू में one plus R by hundred होती है, one plus R by hundred होती है और exactly to the power N होती है। इसमें से अगर अपन घटा देंगे क्या, प्रिंसिपल को घटा देंगे, तो हाँ अब आप बोलने लगोगे कि सर सी आई का डायरेक्ट फार्मूला ये हो सकता है। सी आई का आप ये वाला फार्मूला डायरेक्ट कह सकते हो कि एग्जैक्टली के पहले हम अमाउंट का फार्मूला लिखेंगे, उसमें से फिर क्या करेंगे, प्रिंसिपल को घटा देंगे, ठीक है।
चलिए चलिए, बहुत बढ़िया। तो आपको यहाँ पे अमाउंट का फॉर्मूला पता चल गया। बोलो बच्चों, यहाँ तक की बात क्लियर है? मैंने आपको चीजों को रिवीजन करा डाला है। अब अमाउंट आपने निकाल लिया तो अमाउंट के बाद में यहाँ पे कुछ और बातों को यहाँ पे समझेंगे। देख लो ना, समझ लेते हैं क्या जाता है। पहले कुछ बातों को रिवाइज कर लेते हैं। अब आप देखो यहाँ पे डिफरेंट रेट है डिफरेंट ईयर्स के लिए। मैं यहाँ पे आपको हेडिंग लगाता हूँ कि डिफरेंट रेट है, different rate for different years, different years. अगर डिफरेंट ईयर्स के लिए डिफरेंट रेट होगा देन आपका अमाउंट का फॉर्मूला क्या होगा? तो आप बोलोगे कि सर दिक्कत वाली बात नहीं है, यहाँ पे अमाउंट का जो फॉर्मूला होगा वो एग्जैक्टली ऐसे होना चाहिए कि P into one plus R by hundred. तो यहाँ पे आप आर बाई हंड्रेड कर लो। अब देखो यहाँ पे पहले साल जो आपका रेट था वो आर वन था, तो आप आर वन कर लिए, और फिर मैं आपको फिर आपको क्या करना पड़ेगा, one plus R two by hundred करना पड़ेगा। लो भैया आपने इस तरीके से कर लिया, तो ये आपको टू इयर्स का निकल गया। क्या निकल गया? तो टू इयर्स का आपको अमाउंट निकल के आ चुका है। और एग्जैक्टली तीन इयर्स का निकालना होता, उसका रेट कुछ और होता, तो वो हम लोग क्या कर लेते, one plus R three by hundred कर लेते। कहने का मतलब ये है कि भाई मेरे देखो डियर स्टूडेंट, ऐसा बोलेगा क्वेश्चन में कि पहले साल जो है वो पाँच परसेंट रेट लेंगे, ठीक है, ये आपको फर्स्ट ईयर दे देगा, ठीक ना। उसके बाद बोलेगा कि सेकेंड ईयर हम दो परसेंट का रेट लेंगे, और फिर बोलेगा कि थर्ड ईयर हम सेवन परसेंट का रेट लेंगे। तो यहाँ पे आपका आर वन क्या होगा, फाइव परसेंट, आपका are to क्या हो जाएगा, टू परसेंट, आर थ्री आपका क्या हो जाएगा, सेवन परसेंट हो जाएगा। क्लियर हो रहा है? बाकी प्रिंसिपल और बाकी चीजें तो सेम टू सेम है। और यही अगर हर साल पाँच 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 होता तो अपन क्या कर लेते, अमाउंट वाला फॉर्मूला में लगा लेते। कैसे? तो P into one plus R by hundred, हर बार पाँच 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 ही है, तो अपने को यहाँ पे एग्जैक्टली, यहाँ पे नहीं, यहाँ यहाँ पे नहीं, यहाँ पे एग्जैक्टली क्या करेंगे कि आर के जगह पाँच रख लेते इस तरीके से। तो चलो ठीक है, यहाँ तक की बातें आपने देख लिया कि अगर अलग-अलग साल में हमारा अलग-अलग रेट होगा तो हम लोग अमाउंट कैसे निकालेंगे, ये बात आपको समझ में आ गया। अब यहाँ पे थोड़ा सा बात ये समझना है कि अगर इंटरेस्ट जो है वो कंपाउंडेड एनुअली हो बट टाइम इन फ्रैक्शन, आपका टाइम डियर स्टूडेंट क्या है, तो टाइम फ्रैक्शन है। फ्रैक्शन समझ में आता है ना, फ्रैक्शन किसको कहते हैं? हाँ, फ्रैक्शन बोलते हैं five by three, two by seven, nine by two. अगर टाइम ऐसा दे तो अब क्या करोगे, अब आपको टाइम फ्रैक्शन में दे दिया है तो बच्चा को परेशान क्यों करते हैं बताइए। बच्चे लोगों को आप टाइम फ्रैक्शन में दे देते हैं, अब वो अमाउंट कैसे निकालेगा, तो बच्चा भी तेज है, बोलेगा सर टेंशन आप नहीं लीजिए, हम क्या करेंगे अमाउंट जो है ना, अमाउंट का फॉर्मूला लगा देंगे, principal into one plus R by hundred कर लेंगे। क्या कर लेंगे, principal into one plus R by hundred और टू दी पावर. सर आप पहले टाइम तो बताइए कि टाइम यहाँ पे कितना है फ्रैक्शन में, तो अपन ऐसे बोल दिया तेरह बाई पाँच ईयर है, थर्टीन बाई फाइव ईयर्स है, ठीक है। तो थर्टीन बाई फाइव ईयर्स तुम बोलोगे सर एक मिनट एक मिनट, मैं इसको क्या करता हूँ, मिक्स फ्रैक्शन में बदल लेता हूँ। तो तुम बोलोगे पहले मिक्स फ्रैक्शन में बदलोगे तो फाइव टू ज़ा टेन, तो थ्री बाई फाइव आएगा। सभी बच्चा यहाँ पे बोलेगा yes sir two integer three by five लिख सकते हैं। तो अब ध्यान देना, ये जो टू है ना, आप पहले दो साल के लिए यहाँ पे निकाल लो, तो बोलोगे सर थ्री बाई फाइव बच गया, अब थ्री बाई फाइव ईयर के लिए क्या करना पड़ेगा, तो कुछ नहीं करना पड़ेगा, आपको बस एक स्टेप आगे बढ़ना पड़ेगा। आप बोलेंगे कि one plus R by hundred करते थे ना सर, तो एग्जैक्टली हम यहाँ पे केवल आर बाई हंड्रेड ना करके ये जो थ्री बाई फाइव बच गया ना, इस थ्री बाई फाइव को मल्टीप्लाई कर देंगे। और वो कैसे मल्टीप्लाई करेंगे तो सुन लेना बच्चों, आप इस आर में मल्टीप्लाई कर देना, किससे, तो थ्री बाई फाइव से मल्टीप्लाई कर देना, बस बस बस। अब आपको यहाँ पे थ्री बाई फाइव लिखने की जरूरत नहीं है, ध्यान देंगे, यहाँ पे नहीं लिखेंगे थ्री बाई फाइव, अपन क्या करेंगे कि केवल और केवल इस थ्री बाई फाइव को जो बच गया उस रेट के साथ मल्टीप्लाई कर देंगे। I hope कि मैंने लास्ट क्लास में आपको ये सब बहुत अच्छे से डिटेल से डिस्कस करके पढ़ाया था, तो आपको समझ में आया होगा। बोलो यहाँ तक की बात क्लियर है क्या? अरे बताओ ना, जल्दी से बताओ ना, फिर हम आगे बढ़ लेते हैं। बहुत खूबसूरत खूबसूरत प्यारा प्यारा नन्हा मुन्ना सा क्वेश्चन आपको देते हैं और करके बताते हैं कि कैसे compound interest वाली चीजों को अपन करते हैं। देखो यहाँ तक की बातें आपको क्लियर हो चुकी है, तो आगे बढ़ लेते हैं और हम क्वेश्चन देते हैं। और वो कौन सा क्वेश्चन है, तो देखो प्यारा सा क्वेश्चन आपके एग्जाम में इतना ही कॉन्सेप्ट पे आ जाएगा कि फाइंड द compound interest. बोलेगा बउआ आपको बताना है कि Compound Interest क्या होगा, तो तुम बोलोगे हाँ हाँ हम बता देंगे, टेंशन आप ना लें। Find compound interest on rupees, और कितने रुपए पे Compound Interest निकालना है, तो इकतीस हजार दो सौ पचास रुपये पे, ठीक है। एट एट अब रेट बता दिया है, और वो कौन सा रेट है, तो एट परसेंट पर एनम। देखो पी डॉट ए लिखने का मतलब हो गया कि पर एनम, और कितने टाइम के लिए है, तो for two integer three by four, for two integer three by four, two integer three by four. I hope कि ये वाला क्वेश्चन जो है मैं आपको लास्ट सेशन में करा दिया था। बोलो ये वाला क्वेश्चन मैंने कराया हुआ है कि नहीं कराया हुआ? बिल्कुल मैंने कराया हुआ है। आप यहाँ पे फटाफट क्या करोगे कि अच्छा सर यहाँ पे जो जो बातें दी हुई हैं उन बातों को आप लिख लोगे, बोलोगे find the compound interest on इतना, यानी कि प्रिंसिपल आपको कितना हो गया डियर स्टूडेंट, तो बोलोगे इकतीस दो पचास। आप बोलोगे रेट कितना है, तो रेट है आठ परसेंट। उसके बाद आप बोलोगे टाइम कितना है, तो two integer three by four years. तो आप बोलोगे सर यहाँ से डायरेक्ट अमाउंट अपना निकल सकता है, अमाउंट का क्या फॉर्मूला हो जाएगा, तो अमाउंट का फॉर्मूला होगा P into one plus R by hundred, one plus R by hundred to the power N. और अगर टाइम फ्रैक्शन में हो तो हम लोग यहाँ पे क्या करने वाले हैं, तो अब आर के जगह पे बोलोगे कि सर देखिए रेट के जगह पे तो यहाँ पे हम एट रख लेंगे, ठीक है, तो यहाँ पे आप रेट के जगह पे एट रख लो, लो भैया एट रख दिया। फिर आप बोलोगे प्रिंसिपल के जगह पे क्या रखेंगे, इकतीस हजार दो सौ पचास रखोगे, तो यहाँ पे आप इकतीस हजार दो सौ पचास रख लेना, तो आप इस तरीके से लिख दोगे इकतीस हजार दो सौ पचास। अब सुनो यहाँ पे टाइम के जगह पे क्या रखोगे, तो टाइम के जगह पे हटाओ और टाइम के जगह पे पहले टू रख दो, टू दिखाई दे रहा है ना, तो आप यहाँ पे टू रख दोगे। अब सुनो बोलोगे सर थ्री बाई फोर तो बच गया, तो हाँ मेरे बच्चे बच गया है, तो मैं उसको बोला ना कि आगे आपको लिख लेना है वन प्लस, अब ये देखो एट है ना, तो इस एग्जैक्टली एट जो रेट है ना उसी में आप थ्री बाई फोर से क्या करेंगे, मल्टीप्लाई कर देंगे। तो आप यहाँ पे क्या करेंगे, थ्री बाई फोर से मल्टीप्लाई कर दोगे और डिवाइड में क्या कर लोगे, तो डिवाइड में आपका हंड्रेड है तो आप हंड्रेड कर लोगे, सॉल्व कर दोगे तो फिर आपका ये निकल के आ जाएगा। I hope कि आपको क्लियर हो गया यहाँ तक की बातें। चलिए अगर ये बातें अब सॉल्व कर लेना, मैंने लास्ट क्लास में इस क्वेश्चन को बेसिकली कराया भी हूँ और जब मैंने कराया तो आपने किया भी होगा, तो मुझे लगता है कि आपने समझ लिया। लेकिन अब बेहतरीन क्वेश्चन जो इसको इस वाले सेगमेंट से पूछे जा सकते हैं वो कौन से क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, तो देखो ये वाला। अब यहाँ से अभी तक की जो क्लास थी वो आपकी रिवीजन क्लास चल रही थी, अब आज वाली क्लास यहाँ से शुरू हो रही है, तो आप मेरे बच्चे ध्यान दे लेंगे। यहाँ पे ऐसे करके आपको क्वेश्चन दिया जाएगा कि at what rate percent, at what rate percent आपको बताना है कि किस रेट परसेंट पर पर एनम, पहले मैं क्वेश्चन को बहुत बेहतरीन ढंग से लिख लेता हूं, per annum will a sum, will a sum of rupees, of rupees बासठ सौ पचास अमाउंट, अमाउंट टू रुपीज अठहत्तर सौ चालीस इन टू इयर्स। बताओ, देखो यहाँ पे क्वेश्चन आपको जो दिया गया है इसमें आप थोड़ा सा अच्छे से पढ़ेंगे तो कुछ बातें यहाँ पे आपको गहराई से बताई गई हैं। यहाँ से अब आप लोग ध्यान दे लेंगे और समझेंगे। चलो देखो डियर स्टूडेंट, बात ऐसी है, अब क्वेश्चन देखो, अगर इस तरीके का क्वेश्चन आपके एग्जाम में कल को आ जाता है देन आप क्या करेंगे, आप बोलेंगे बताओ सभी बच्चों को यहाँ पे क्वेश्चन दिखाई दे रहा है तो सभी बच्चे थम्स अप करेंगे, कीजिए तो हमें पता चलेगा कि आपको क्वेश्चन दिखाई दे रहे हैं। आपको यहाँ पे ध्यान देना है कि एट व्हाट रेट परसेंट, यानी क्वेश्चन से हमें ये पता चल रहा है कि हमें रेट परसेंट पूछ रहा है कि यहाँ पे रेट परसेंट क्या होगा।
Per annum will a sum of rupees इतना अमाउंट टू इतना। बच्चों को यहीं पे समझ में नहीं आता है कि कौन प्रिंसिपल है कौन अमाउंट है, तो बोलोगे ये जो सम होता है ना वो एग्जैक्टली प्रिंसिपल होता है। सम ऑफ 6250, यानी कि आप बोलेंगे जो प्रिंसिपल है ना वो एग्जैक्टली 6250 है। अमाउंट टू इतना, यानी अमाउंट जो है वो एग्जैक्टली यहाँ पे कितना है, तो आप बोलोगे कि 7840 है। देखो ना, बोला है कौन से रेट परसेंट पे इतना पैसा इतना बन जाएगा 2 सालों में, तो आपको यहाँ पे टाइम भी दे दिया हुआ है। टाइम क्या दे दिया हुआ है, तो 2 साल का टाइम दे दिया हुआ है। तो आप एग्जैक्टली टाइम क्या लिख लोगे, 2 इयर्स लिख लोगे। अब सुनो, आपको बस एक ही फॉर्मूला मैंने बेहतरीन ढंग से बता दिया, और वो कौन सा फॉर्मूला हमने आपको बताया है भाई, इतने सारे बच्चे देख रहे हैं, सभी बच्चे कर दो ना, यहाँ पे कर दीजिए। चलिए देखिए यहाँ पे, अब आप बोलोगे कि सर अमाउंट का एक फॉर्मूला हमें पता है, वो फॉर्मूला कौन सा है, तो principal into one plus R by hundred to the power N होता है सर। तो वही काम आप यहाँ पे कर लेंगे। अमाउंट के जगह आप क्या करेंगे, अमाउंट रख देंगे 7840 और इज इक्वल्स टू प्रिंसिपल के जगह आप क्या करेंगे, six two, आ, six two five zero आप रख देंगे। और उसके बाद क्या करेंगे, one plus R by hundred, rate कितना है, रेट तो हमें निकालना है, और बाई में क्या करेंगे, 100 करेंगे, तो यहाँ पे हम 100 कर लेंगे। और to the power N, N के जगह पे यहाँ पे क्या है बच्चों, तो टाइम है, और टाइम कितना है यहाँ पे, तो आप बोलेंगे 2 है। तो लो भैया ये काम आप कर लेना। और जैसे ही ये करना, तो इसमें केवल आपको क्या नहीं पता है, आर नहीं पता। अब linear equation in one variable आता होगा तो तुम सॉल्व कर लोगे और यहाँ से आप आर निकाल लोगे। लेकिन आर निकालना इतना आसान काम नहीं है, आपको थोड़ा सा यहाँ पे देखना पड़ेगा कि कैसे कैसे हमें सॉल्व करना है, तो जा करके निकलेगा। आप देखो तो ये भाई साहब पूरे के साथ मल्टीप्लाई में है तो हैं, तो आप बोलोगे सर वो उधर डिवाइड में जा सकता है क्या, तो मैं बोलूँगा बिल्कुल डिवाइड में जा सकता है। तो आप क्या करेंगे, इसको डिवाइड में लेकर के चले जाएंगे, 7840 को यहाँ पे इसको डिवाइड में ला देंगे तो 6250 डिवाइड में हो जाएगा। अब आप यहाँ पे इसको थोड़ा सा सॉल्व कर लो, इसको सॉल्व करोगे तो आपको क्या आएगा, इसको जब आप सॉल्व करेंगे तो डियर स्टूडेंट आपको क्या आएगा, देखो यहाँ पे स्क्वायर है ना, तो अभी आप स्क्वायर को रहने दो, इसको थोड़ा सा आप 1 प्लस आर बाई हंड्रेड का यहाँ पे स्क्वायर रहने दो, अभी सॉल्व नहीं करो, अभी ठहर जाओ। अब आप बोलोगे कि सर यहाँ पे कुछ कुछ कटने वाला है, तो कटने वाला है तो आप कटा दीजिए ना। तो आप बोलेंगे सर देखिए ये ज़ीरो से ये वाला ज़ीरो कट जाएगा, तो फाइनली आपका क्या बचेगा, तो 784 और डिवाइड में क्या हो जाएगा 625, और ये किसके इक्वल हो जाएगा, तो 1 प्लस आर बाई हंड्रेड और इसका स्क्वायर हो जाएगा। बोलो ये बात क्लियर हो गया क्या?
हो गया क्या क्लियर? बिल्कुल हो गया। तो अब आप बोलेंगे कि सर देखिए इधर आर एच एस में स्क्वायर है तो इसको भी स्क्वायर बना दिया जाए तो स्क्वायर से स्क्वायर कैंसिल हो जाएगा। तो चलो मैं इसको नेक्स्ट पेज पे लेकर के चलता हूँ और वहाँ पे मैं तुम्हें बताता हूँ कि कैसे करना चाहिए। देखो अब इसको आगे सॉल्व करने का जो तरीका है ना मेरे प्यारे बच्चों, वो ऐसा है कि आप बोलोगे सात सौ चौरासी किसका स्क्वायर होता है, तो ये 28 का स्क्वायर होता है और 625 किसका स्क्वायर होता है, 25 का स्क्वायर होता है। अगर आपको स्क्वायर याद नहीं है तो आप लोग स्क्वायर याद करके रखिएगा। कहाँ तक स्क्वायर याद कीजिएगा तो 30 तक स्क्वायर याद कर लीजिएगा, ठीक है। सात सौ चौरासी बच्चे बच्चे को याद रहता है। अब आप यहाँ पे बोलोगे कि sir one plus R by hundred इसका स्क्वायर हो गया, बोलिए ये बात क्लियर हो गया। तो अब बोलोगे कि सर twenty eight by twenty five को यहाँ पे इकट्ठा कर लेते हैं और इसका होल स्क्वायर कर देते हैं। बोलिए एक्सपोनेंट एंड पावर में आप पढ़ चुके हैं, नहीं पढ़े हैं तो जा करके देखिए मेरा वीडियो समझ में आ जाएगा। अगर आप एक पावर है तो अलग-अलग भी ऊपर नीचे कर सकते हो या ऊपर नीचे है तो सिंगल भी कर सकते हो। अब यहाँ पे देखो one plus R by hundred है तो अब इसका स्क्वायर है तो आप स्क्वायर कर दें। देखिए दोनों तरफ स्क्वायरिंग है तो अब स्क्वायरिंग आपका कैंसिल हो जाएगा, तो आपको यहाँ पे फाइनली क्या बच जाएगा, तो twenty eight by twenty five बचेगा और इधर क्या बच जाएगा तो one plus R by hundred बचेगा। बच्चों को यही सॉल्व करना नहीं आता है जिसकी वजह से बच्चे घबराते हैं। अब यहाँ पे twenty eight by twenty five है, अब आर वाले को रखना है तो इधर वन को ले आकर के हम लोग सब्ट्रैक्ट कर देंगे, घटा देंगे। अरे बताओ ना समझ में आ रहा है क्या तुम लोगों को, जो एट्थ क्लास वाले बच्चे हो जल्दी से बता दो मेरे को। अब यहाँ पे बोलोगे कि यस सर यहाँ तक की बात क्लियर है, तो अब यहाँ पे twenty eight by twenty five है ना, वो सर यहाँ पे लिखेंगे और ये वन है तो इसको ला करके इधर माइनस वन कर लेंगे तो यहाँ पे आर बाई हंड्रेड बचेगा, ठीक है। अब यहाँ पे twenty eight by twenty five में से वन आप घटाओगे तो बोलोगे कि अट्ठाईस में से पच्चीस जाएगा तो तीन बाई पच्चीस आएगा सर, और is equals to R by hundred हो जाएगा। ये भी बात आपको क्लियर हो गया। आप बोलोगे नीचे से नीचे खत्म होता है तो ये चार बार में क्लियर हो जाएगा। आप देखो चार को तीन से क्रॉस मल्टीप्लाई कर दोगे तो यानी कि बारह इज इक्वल्स टू आर आएगा, यानी कि रेट परसेंट जो है वो एग्जैक्टली कितना हो गया डियर स्टूडेंट, तो आप बोलेंगे सर रेट जो है वो एग्जैक्टली ट्वेल्व परसेंट हो गया, ठीक है। तो आपको यहाँ पे रेट क्या आ गया, तो ट्वेल्व परसेंट का रेट आ गया। बोलिए ये मैंने आपको समझा दिया। इसी तरीके से आपके क्वेश्चंस बनाए जाते हैं। और अगर आपको इतनी बात नहीं समझ में आ रही है तो आप वीडियो को थोड़ा सा बैक करके लेकिन ज़रूर देख लीजिए, अच्छे से समझ लीजिए। कुछ नहीं किया हमने, हमने क्या किया ना कि यहाँ पे अपने को रेट पूछा था, बाकी पूरा इसका खड़खंदान पता था, तो हमने अमाउंट वाले फॉर्मूला में रखा। और अमाउंट वाला फॉर्मूला कौन है, तो एग्जैक्टली ये है अमाउंट वाला फॉर्मूला। और अपने को हर जगह अमाउंट वाला फॉर्मूला का यूज़ करके ही आगे बढ़ना है और आगे बताना है। चलिए क्लियर हो गया यहाँ तक की बात। तो अब हम आगे चलते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन की प्रैक्टिस करते हैं कि सर और कैसा क्वेश्चन आ सकता है। तो हाँ, और अच्छे अच्छे क्वेश्चन आ सकते हैं। देखिए अब मैं आपको यहाँ पे क्वेश्चन दे रहा हूँ उसी टाइप का A certain sum amounts, देखो a certain sum amounts to, amounts to rupees कितना हो जा रहा है, तो seven two nine triple, uh, double zero हो रहा है, ठीक है, seven two nine double zero हो रहा है। हाँ, इन टू इयर्स, कितने सालों में हो रहा है, तो ये दो सालों में हो रहे हैं, ठीक है। At eight percent, at eight percent per annum, per annum, ठीक है, eight percent per annum compound interest, compound interest at eight percent per annum compound interest compounded annually, compounded annually. लग रहा है कि तुम लोगों को समझ में नहीं आ रहा है, तुम लोग कमेंट नहीं कर रहे हो, ठीक है। यहाँ पे देखो find the sum, find the sum. अब हमें यहाँ पे क्या करना है, सम निकालना है। मैं आपको बार-बार बोल रहा हूँ कि जहां पर सम आएगा तो आप उसको क्या मान करके चलेंगे कि वो आपको प्रिंसिपल के बारे में बोल रहा है, प्रिंसिपल या तो पूछ रहा है या तो प्रिंसिपल दिया हुआ है। तो अब यहाँ पे ध्यान दोगे तो बोलोगे एक सर्टेन सम है, यानी कि कुछ सम है, यानी कुछ प्रिंसिपल है, ठीक है। सर्टेन का मतलब होता है कुछ है। अमाउंट टू रुपीज इतना, अच्छा ये इतना अमाउंट हो जाता है। देखो अमाउंट के बाद टू यूज किया हुआ है, अमाउंट टू कहने का मतलब कि ये इस अमाउंट में बदल जाता है। तो बच्चों को यही नहीं पता चलता है कि ये प्रिंसिपल दिया है कि ये अमाउंट दिया है, तो आपको लैंग्वेज से पता चल जाएगा। तो आप बोलेंगे सर यहाँ पे अमाउंट का वैल्यू क्या दिया हुआ है, तो seven two nine double zero दिया हुआ है, ठीक है। अब यहाँ पे आप ध्यान देंगे आगे क्या बोल रखा है, इन टू इयर्स, यानी आप इतने समझदार जरूर हैं, आप ये बोलेंगे सर टाइम का वैल्यू यहाँ पे दो साल दिया हुआ है, एट परसेंट पर एनम। आप जरूर बोलेंगे कि सर रेट की जो वैल्यू है वो एग्जैक्टली कितनी है, तो एट परसेंट पर एनम है। पी ए कहने का मतलब कि एक साल में आपको आठ परसेंट रुपए भरने पड़ेंगे। अब, अब आपसे क्या बोल रखा है कि फाइंड the सम। अब आपको सम निकालना है। सम निकालने का मतलब क्या हुआ कि सम निकालने का मतलब कि प्रिंसिपल निकालना है। तो लो भैया यहाँ पे आपको प्रिंसिपल की वैल्यू बतानी है। तो बस आप देखो कि आपको सब यहाँ पे चीजें पता है, ए पता है, टी पता है, आर पता है, प्रिंसिपल निकालना है। बस एक ही मैंने आपको बेसिक फॉर्मूला बताया है। वो कौन सा फॉर्मूला बताया है कि amount is equals to P into one plus R by hundred, P into one plus R by hundred और टू दी पावर एन होता है। यही मैंने बेसिक फॉर्मूला बताया। जरा इसमें तुम ध्यान लगाना तो देखना कि कितनी चीजें आपको अननोन होती है, पता नहीं होता है।
एक अमाउंट, दूसरा प्रिंसिपल, तीसरा रेट, चौथा टाइम। इसमें से कोई भी तीन चीज दे देगा तो चौथा निकल के आ जाएगा। अमाउंट, टाइम, रेट दे दिया तो प्रिंसिपल जरूर निकल जाएगा। आपको इस वैल्यू में पुट करना है। जैसे कि चार है ना, चार में तीन पता है तो चौथा निकल जाता है। अगर पांच लोग अननोन होते तो चार पता होता तो पांचवा निकल के आ जाता। तो बस यही फॉर्मूला होता है, यही देखने का अपना नजरिया होता है। तो अब आप बोलेंगे कि हाँ सर, यहाँ पे एक चीज देख लीजिए कि सबका वैल्यू को रख देंगे, देन अपने को समझ में आ जाएगा, ठीक है। चलो यहाँ पे आप बोलोगे अमाउंट के जगह सर एग्जैक्टली कितना रखेंगे, तो seven two nine double zero रख लेंगे, ठीक है। प्रिंसिपल के जगह अपन क्या रख लेंगे, तो प्रिंसिपल तो निकालना ही है, तो कोई प्रिंसिपल के जगह पी रहने देंगे, वन के जगह वन रखेंगे। रेट कितना है आपका एट परसेंट है, बाई में आप क्या करोगे हंड्रेड कर लोगे। टाइम कितना है वैल्यू, तो टाइम का वैल्यू आपका टू इयर्स है, तो आप यहाँ पे टू दे दोगे, ठीक है। इसके बाद अब आपको क्या करना है कि फटाफट से सॉल्व करना है, तो आप जल्दी जल्दी से सॉल्व करके आप हमें आंसर कमेंट करेंगे। देखते हैं कौन बच्चा यहाँ पे आंसर करता है, जल्दी से बताओ, जल्दी से बताओ, जल्दी बताओ मेरे, बस इसको सॉल्व करना है और सॉल्व करके अपने को यहाँ पे प्रिंसिपल बताना है, क्योंकि सारा चीज़ हमें पता है, केवल प्रिंसिपल नहीं पता है। आप बोलेंगे कि सर देखिए इसको सॉल्व करना उतना ज़्यादा डिफिकल्ट काम नहीं है, हम लोग इसको बहुत आसानी से सॉल्व कर लेंगे। बस यहाँ पे करना क्या पड़ेगा हमें, आ, हमें एग्जैक्टली वैल्यू को रखना पड़ेगा। आप इस तरीके से वैल्यू को रख दिए तो फिर आप आगे बढ़ो, आगे बढ़ के यहाँ पे देखो, आप बोलोगे कि सर इसको अंदर ब्रैकेट को हमें पहले सॉल्व कर लेना पड़ेगा, तो ब्रैकेट को सॉल्व करने के लिए आप इसको आगे बढ़ते चलो। Seven two nine double zero is equals to P और इंटू में देखो एक सौ एक है तो ये एक सौ एक, एक सौ हो जाएगा और प्लस में आठ, यानी कि आप बोलेंगे एक सौ आठ बाई हंड्रेड हो जाएगा सर। और इसका पावर कितना होगा, तो पावर इसका टू हो जाएगा। ये कट्टम पिट्टिम होने वाला है तो कर दो। तो आप बोलेंगे कि सर यहाँ पे एग्जैक्टली आप देख लीजिए ये कट जाएगा, कितनी बार में कटेगा, तो चार चार से दोनों कटेगा, चार से पच्चीस बार में कटेगा और ये चार दूना आठ और चार सत्ते अट्ठाईस, यानी कि सत्ताईस बाई पच्चीस आ जाएगा। तो फाइनली सर आप इसको ऐसे लिख सकते हो कि seven two nine double zero और is equals to P into में सत्ताईस बाई दो और इसका क्या है सर, स्क्वायर है, तो आप यहाँ पे स्क्वायर कर लेना। अब देखो, अब आपको यहाँ पे मैं लेकर के चलता हूँ नेक्स्ट पेज पे, वहाँ पे मैं सॉल्व करके आपको बताता हूँ। तो देखिए आपको कैसे सॉल्व करना है, इसको करना बहुत आसान है, बच्चों को यही सॉल्व करने में दिक्कतें आती है। बच्चा ऐसे बोलेगा कि सर देखिए seven two nine double zero है ना, अब यहाँ पे P के जगह P रहने देंगे और इसे हम क्या कर लेंगे कि सत्ताईस इंटू सत्ताईस बाई दो और पच्चीस है ना, सत्ताईस बाई पच्चीस इंटू सत्ताईस बाई पच्चीस कर लेंगे। यहाँ पे हमें पाँच लिखना था और मैंने लिखा नहीं, तो नहीं लिखा तो फिर से लिख देंगे ना, क्या दिक्कत की बात है। अब आप इतना तो कर लोगे मेरे भाई। अब इतना करने के बाद बोलोगे सर अब कैसे करें, तो अभी भी करना बहुत आसान है, आप इसको आसानी से कर सकते हैं। और वो कैसे आसानी से किया जा सकता है मेरे दोस्त, तो आप क्या करो कि यहाँ पे फटाफट से मल्टीप्लाई कर लो। मल्टीप्लाई क्या कर लो कि ये 25 25 डिनोमिनेटर में क्रॉस मल्टीप्लाई करोगे तो बोलोगे seven two nine double zero में सर 25 ऊपर आके दोनों मल्टीप्लाई होगा और डिवाइड में क्या हो जाएगा, तो डिवाइड में आप 27 इंटू ट्वेंटी सेवन यहाँ पे नीचे कर लोगे। ये बात आपको क्लियर हुआ, तो यहाँ पे आपको पी बच जाएगा, बिल्कुल क्लियर हो गया। देखो ना 27 और 27 ऊपर में है तो इधर आकर के डिवाइड में हो जाएगा, नीचे 25 25 है तो ऊपर मल्टीप्लाई में चला जाएगा। एक बात बताऊं, अगर तुमको स्क्वायर याद होगा ना तो 27 27 को मल्टीप्लाई करोगे तो ये सात सौ उनतीस होता है। तो अब ये देखो 20, क्योंकि तुम्हें अब स्क्वायर याद नहीं है ना, 27 इंटू ट्वेंटी सेवन ये 27 का स्क्वायर होता है जो कितना होता है सात सौ उनतीस होता है। इसीलिए मैं बार बार बोलता हूँ कि थोड़ा सा स्क्वायर को 30 तक याद रखा करो। अब देखो 27 इंटू ट्वेंटी सेवन सात सौ उनतीस, सात सौ उनतीस से सात सौ उनतीस चला गया तो ऊपर कितना बचा, ये सब 100 बच गया ना। अब आप एग्जैक्टली यहाँ पे बोलेंगे कि सर अब तो आसान हो गया, ये 25 का स्क्वायर कितना होता है, अब लो भैया 25 का स्क्वायर भी नहीं पता है, 25 का स्क्वायर 625 होता है। 25 इंटू पच्चीस आप बोलेंगे 625 हो जाएगा और डबल जीरो अपने को यहाँ पे चढ़ा देना है, तो यही अपना प्रिंसिपल का वैल्यू आ जाएगा। देखो बच्चों को ये सॉल्व करने में बहुत डिफिकल्ट लगता है, इसीलिए कहते हैं कि compound interest डिफिकल्ट है, डिफिकल्ट है, बट मैंने आपको यहाँ पे स्टेप बाय सॉल्व करके बताया और मैंने ये कोशिश की कि देखो कितने अच्छे से हम लोग सॉल्व करेंगे तो समझ में आ जाएगा। तो कल को देखो यहाँ पे आपको प्रिंसिपल पूछ दिया ना बेटा, स-, समझ में आया तो थम्स अप कर, सभी बच्चे जल्दी से थम्स अप कर। यहाँ पे देखो आपको यहाँ पे प्रिंसिपल पूछ दिया, इससे पहले में क्या पूछा था आपको, तो इससे पहले वाले में आपको यहाँ पे रेट पूछा था। तो हो सकता है कि, अ, कल को आपको टाइम भी पूछ दे, टाइम पूछ दे ना, तो जो टाइम पूछ दे वो मैंने लास्ट वाले lecture में कराया हुआ है, इसीलिए इस वाले lecture में हम उसे करा करके टाइम पास नहीं करेंगे, ठीक है। तो चलिए अब हम और क्वेश्चंस करेंगे, क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करेंगे और आगे हम लोग देखते हैं कि कैसे क्वेश्चंस आपसे पूछे जा सकते हैं। तो लो अब अलग-अलग टाइप के हम क्वेश्चंस को कर रहे हैं, तो आप यहाँ पे देख लीजिए। आप नोट्स अगर बना लेंगे ना मेरे पूरे जो भी मैंने यहाँ पे पढ़ाया है देख करके, तो फिर आपका Compound Interest बहुत बेहतरीन हो जाएगा। देखो यहाँ पे थोड़ा सा अच्छा क्वेश्चन दे रहे हैं और इस तरीके के क्वेश्चन में बच्चों को Compound Interest में हालत ख़राब हो जाती है। देखो द डिफरेंस बिटवीन, यहाँ पे आपको डिफरेंस बताया गया है, किसकी डिफरेंस बताया गया है, तो the difference between the compound interest किसके किसके बीच में है, तो Compound Interest और सिंपल इंटरेस्ट के बीच में यहाँ पे फर्क दिया हुआ है। The compound interest and simple interest, ठीक है। तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ कि Compound Interest और सिंपल इंटरेस्ट के बीच का जो डिफरेंस है, compound interest and the simple interest on a certain sum, on a certain sum, certain मतलब के कुछ और सम मतलब के प्रिंसिपल, यानी किसी खास प्रिंसिपल पे जो Compound Interest और सिंपल इंटरेस्ट का फर्क दिया हुआ है वो बोला है कि फॉर टू इयर्स, ये भी बता दिया है कितने दिनों के लिए। तो यहाँ पे dear student for two years, दो सालों का जो फर्क है, और वो भी क्या, तो एट रेट, रेट भी आपको दे दिया है पंद्रह percent per annum, per annum is rupees एक सौ अस्सी, इज रुपी कितना है, तो एक सौ अस्सी रुपया है। तो फाइंड द सम, तो आपको क्या करना है, यहाँ पे सम निकालना है। तो बताओ डियर स्टूडेंट आप क्या बताओगे, आप क्या बताओगे यहाँ पे सम क्या होगा। सम निकालने के लिए बोला है तो आपको यहाँ पे क्या निकालना पड़ेगा, तो प्रिंसिपल निकालना पड़ेगा, प्रिंसिपल बोलो यहाँ पे। अब देखो इस तरीके का क्वेश्चन कल को एग्जाम में आ जाए तो बच्चे घबरा जाते हैं, बोलते हैं ओ शिट सर इतना बड़ा क्वेश्चन, ऐसा क्वेश्चन तो मैंने लाइफ में कभी देखा ही नहीं और अभी मेरे सामने आ गया, अब तो मुझे टेंशन हो रहा है, ठीक है, कैसे आप करेंगे। बोलेंगे the difference between the compound interest and the simple interest on a certain sum for rupees two hundred for for two years at fifteen percent per annum is एक सौ अस्सी। एक सौ अस्सी क्या दिए हुए आप कमेंट करके मुझे बताएंगे। आप जरा सा जल्दी से कमेंट करके बताएं कि यहाँ पे टाइम कितना है, यहाँ पे प्रिंसिपल कितना है, यहाँ पे अमाउंट कितना है, यहाँ पे इंटरेस्ट क्या है, यहाँ पे जो भी बात आपको समझ में आ रहा है वो सब आप जल्दी से यहाँ पे कमेंट करके हमें बताएं, तो मुझे लगेगा कि हाँ आपको थोड़ी-थोड़ी बातें समझ में आती है। बोलो। आप बोलेंगे सर देखिए यहाँ पे जो चीज़ें बताई गई हैं ना वो इस तरीके से है कि difference between compound interest and simple interest, compound interest और सिंपल इंटरेस्ट का जो डिफरेंस है ना, यानी कि आप ये बोलोगे कि सर देखिए सी आई और माइनस में एस आई, सिंपल इंटरेस्ट को अगर हम Compound Interest में से घटाते हैं तो यहाँ पे कितना आ रहा है, तो एक सौ अस्सी रुपये आ रहा है। आप अगर मन लगा के पढ़ोगे इस पूरे के पूरे क्वेश्चन को, तो आपको समझ में आएगा कि Compound Interest और सिंपल इंटरेस्ट का जो डिफरेंस है वो 180 दिया हुआ है, ठीक है। अब यहाँ पे आपको और भी कुछ बातें दे रखी है, क्या बा-, बात दे रखी है, तो यहाँ पे सर्टेन सम यानी कि कुछ सम कुछ प्रिंसिपल पे फॉर टू इयर्स, तो टाइम यहाँ पे कितना दिया हुआ है डियर स्टूडेंट, तो आपको यहाँ पे टाइम दो साल दिया गया है। रेट कितना दिया गया है, तो पंद्रह परसेंट दिया गया है, तो रेट इज इक्वल्स टू आपका फिफ्टीन परसेंट है। बोलो ये सब बात तो क्लियर हो गया होगा कि टाइम है, रेट है और सी आई माइनस एस आई हमें दिया हुआ है वन एट्टी। तो इतना बात अगर आप समझ गए तो आप बिल्कुल सारी बातें निकाल लोगे। आपको करना क्या है, देखो एक बच्ची जो है वो कमेंट कर रही है, प्रिंसिपल भी लिख रही है, टाइम भी लिख रही है, रेट भी लिख रही है, इसका मतलब कि इसको समझ में आ रहा है और बाकी किसी को नहीं आ रहा है। जिसको आएगा वो सिंपल सी बात है कमेंट तो कर ही देगा ना, जो जो चीज़ समझ में आएगा। यहाँ पे प्रिंसिपल नहीं है बेटा एक सौ अस्सी, देखो उस बच्चे को प्रिंसिपल एक सौ अस्सी दिखा, लेकिन मैं समझ गया ना कि उसको नहीं समझ में आ रहा था, तो मैं अब बता रहा हूँ एक सौ अस्सी आपका डिफरेंस है। किसका डिफरेंस है, तो कोई एक मान लेते हैं कि हमारे पास पाँच हज़ार रुपया है, इसका हम Compound Interest निकाल लेंगे, इसका कुछ ना कुछ सिंपल इंटरेस्ट भी निकलेगा, और इस दोनों का जो फर्क होगा उस फर्क के बारे में बताया गया है कि एक सौ अस्सी है। बच्चे यही तो गलती कर देते हैं, मान लेते हैं कि यही हमारा, अ, इंटरेस्ट है, यही हमारा प्रिंसिपल है, यही हमारा अमाउंट है, लेकिन ऐसा नहीं है। हमारे ख्याल से अब आपको क्लियर हो गया होगा। अब यहाँ पे आपको क्या करना है ना कि सुनो, अब आपको यहाँ पे Compound Interest निकाल करके Compound Interest के नीचे रख देना है और सिंपल इंटरेस्ट निकाल के सिंपल इंटरेस्ट के नीचे रख देना है, बस यही करना है। तो आप यहाँ पे सबसे पहले क्या करो मेरे भाई, सिंपल इंटरेस्ट निकालो। तो सिंपल इंटरेस्ट आप निकालोगे तो सिंपल इंटरेस्ट के लिए बोलोगे कि P into R into T by hundred होता है। प्रिंसिपल को आप P ही मान लो, प्रिंसिपल को क्या मान लोगे आप, तो प्रिंसिपल को आप मान लोगे P। तो अब आप लिखोगे let, let sum be, let the sum, जो आपका सम है ना वो एग्जैक्टली क्या है, तो आप उसको x मान लो या p मान लो, हम यहाँ पे p मान लेते हैं, ठीक है। प्रिंसिपल हमारा p है, तो जब प्रिंसिपल मेरा p है तो अब यहाँ पे देखो कि सिंपल इंटरेस्ट का फॉर्मूला क्या होता है, principal into rate into time by hundred, P R T by hundred. तो आप बोलोगे सर प्रिंसिपल के जगह पे तो हमने पी मान रखा है, रेट के जगह हमने क्या मान रखा है, फिफ्टीन मान रखा है, और टाइम के जगह हमने क्या मान रखा है, तो टू मान रखा है, तो P R T by hundred कर लेंगे। इसको सॉल्व करना पड़ेगा सर, बिल्कुल करना पड़ेगा। दो से पचास बार में गया, पाँच तिया पंद्रह और पाँच से पचास हो गया, यानी कि आप ये बताना मुझे कि एस आई की वैल्यू कितनी आई है, तो एस आई की वैल्यू आप बोलेंगे सर के three P by, three, three P by, हाँ यहाँ पे आप ये कह सकते हो कि थ्री पी बाई टेन आ चुका है। बोलो थ्री पी बाई टेन समझ में आया क्या, कैसे आया, नहीं आया है? तो बिल्कुल आप समझ गए। तो ये आपका क्या हो गया, सिंपल इंटरेस्ट निकल गया। तो यहाँ पे सिंपल इंटरेस्ट के सामने आप सिंपल इंटरेस्ट का वैल्यू रख दो थ्री पी बाई टेन, ठीक है। अब यहाँ पे आपको Compound Interest निकाल के रखना पड़ेगा, इतना ही सा इंफॉर्मेशन से Compound Interest आप निकालेंगे। तो आप यहाँ पे चलिए Compound Interest निकाल लीजिए। तो आप बोलेंगे सर Compound Interest निकालने का कोई डायरेक्ट फॉर्मूला नहीं है, आप यहाँ पे Compound Interest निकाल रहे हैं तो आप अमाउंट निकाल सकते हैं, हाँ, लेकिन Compound Interest के बारे में डियर स्टूडेंट ये जानते हो ना कि आप क्या करोगे कि अमाउंट में से प्रिंसिपल को घटा दोगे तो Compound Interest निकल जाएगा। अमाउंट का फॉर्मूला आपको पता है ना, P into one plus R by hundred, ये हो गया टू दी पावर एन, ये आपका अमाउंट हो गया, और इसमें से आप प्रिंसिपल को घटा दो तो Compound Interest निकल जाएगा। तो डायरेक्ट फार्मूला ऐसा आ गया Compound Interest निकालने का। अब यहाँ पे प्रिंसिपल के जगह पे तो आपने बेटा पी मान रखा है तो पी लिखो और इंटू में वन प्लस रेट कितना था और टाइम कितना था। तो यहाँ पे बोलोगे कि सर रेट दो साल था, सॉरी पंद्रह परसेंट था और टाइम दो साल था, तो बस यहाँ पे रख दो। यहाँ पे रेट जो है वो पंद्रह परसेंट था तो पंद्रह बाई हंड्रेड हो जाएगा, और टाइम दो साल था तो पावर टू होगा और माइनस में आप पी कर लेंगे। इसको सॉल्व करेंगे, सॉल्व करेंगे, हमारा Compound Interest निकलता जा रहा है। समझ में आ रहा है कि नहीं, जल्दी से कमेंट करें। अच्छे क्वेश्चन है, ऐसे क्वेश्चन में बच्चों की हालत खराब हो जाती है। तुम लोग को लग रहा है कि एकदम दिमाग अच्छा से वेल प्रिपेयर्ड होकर के बैठे हो तो तुम्हें समझ में आ रहा होगा। जल्दी से बताएं मेरे बच्चे कि समझ पा रहे हो कि नहीं, ठीक है। हाँ चलिए यहाँ पे देख लीजिएगा, तो आप इसको सॉल्व कर लीजिएगा। अब बोलोगे सर ये वाला चीज़ सॉल्व करना नहीं आता है सर, कैसे करें सर, क्या करें सर। रोना धोना नहीं है, ज़्यादा रोओगे धोओगे तो फिर आपको क्या है ना कि और भी नहीं बनेगा, इसीलिए थोड़ा सा आपको अच्छा से दिमाग लगाना है, सॉल्व करना है। देखो ब्रैकेट वाले चीज़ों को तो सॉल्व कर सकते हो ना, जितना हाथ पैर चल सकता है उतना हाथ पैर चला लो। आप बोलोगे कि सर यहाँ पे देख लीजिए एक सौ, यहाँ पे अभी भी कटम पिटम कर सकते हो, ठीक है, लेकिन मैं क्या करता हूँ पहले मल्टीप्लाई ही कर लेता हूँ। तो एक सौ इकाई एक सौ में पंद्रह जोड़ेंगे आप तो आप बोलेंगे एक सौ पंद्रह बाई हंड्रेड हो जाएगा, बोलिए ये हो जाएगा। और स्क्वायर है तो आप स्क्वायर कर लेंगे, माइनस में पी कर लेंगे। देखो पी हो गया। अब यहाँ पे आप कटा पटा दो तो बोलोगे कि सर ये पाँच से कट जाएगा, आ, पाँच से पाँच दूना दस, दस दस दस, एक बचा, पाँच तिया पंद्रह, ये कटेगा आपका पाँच से बीस बार में। तो आप फाइनली बोलोगे कि सर यहाँ पे क्या आ गया, तो ट्वेंटी थ्री बाई ट्वेंटी आ गया, लेकिन उसका पावर टू है तो पावर टू रहने दो और माइनस में पी कर दो। जैसे जैसे था मैंने वैसे वैसे किया, अपने मन से कुछ भी नहीं किया मेरे बच्चे, अपने मन से कुछ भी नहीं किया, ये बात आप ध्यान में रखना। अब आप करोगे, अब इसके आगे सर समझ में नहीं आ रहा है, कैसे नहीं समझ में आ रहा है, समझोगे तब तो समझ में आएगा। अब देखो ट्वेंटी थ्री का स्क्वायर आप बोलोगे पाँच सौ उनतीस होता है, तो आप यहाँ पे p इंटू ये क्या कर लोगे पाँच सौ उनतीस कर लोगे और डिवाइड में बीस का स्क्वायर चार सौ होता है तो आप चार सौ कर लोगे और माइनस में पी कर लोगे। बोलो ये बात समझ में आ गया क्या? बिल्कुल समझ में आया सर। अब बोलोगे कि सर देखिए पाँच सौ उनतीस पी हो गया, इसको आप ऐसे करके लिखेंगे कि पाँच सौ उनतीस पी हो गया और डिवाइड में क्या हो गया आपका, तो यहाँ पे डिवाइड में चार सौ हो गया, हो गया ना चार सौ। आपने न्यूमरेटर को न्यूमरेटर के साथ मल्टीप्लाई कर दिया, डिनोमिनेटर को डिनोमिनेटर, बोलोगे डिनोमिनेटर नहीं है तो है नालायक, यहाँ देख लो, समझोगे तब तो समझ में आएगा, ध्यान तो कहीं और है, मोबाइल ले रखे हो, दिमाग कहीं और चल रही है तुम्हारी। और यहाँ पे माइनस में पी है तो पी कर लेंगे, इधर वाले भी पी है, इधर वाले भी पी है, एलसीएम तो ले सकते हो ना, जल्दी से एलसीएम ले लो ना। आप बोलोगे सर यहाँ पे क्या करेंगे, फोर हंड्रेड कर लेंगे, तो पाँच सौ उनतीस पी तो रहेगा ही रहेगा, और माइनस में क्या करेंगे, चार सौ को पी से मल्टीप्लाई करोगे तो आप बोलोगे चार सौ पी होगा सर। अब फाइनली बोलोगे पाँच सौ उनतीस में से चार सौ पी जाता है तो एग्जैक्टली कितना बचता है, तो एक सौ उनतीस पी बाई फोर हंड्रेड बचता है। I hope कि आपको ये बात क्लियर हो गया होगा, ठीक है। कितना बचता है, तो एक सौ उनतीस पी बाई फोर हंड्रेड बचता है। बोलो मेरे प्यारे बच्चों, समझ में आया? बोलोगे आ गया समझ में। तो अब मैं बोलूंगा कि ये क्या चीज़ का वैल्यू निकला है, तो तुम बोलोगे Compound Interest का। तो बच्चों यहाँ पे तुम Compound Interest के जगह रख दो ना, किस बात का तुम शर्मा रहे हो। देखो Compound Interest के सामने अब Compound Interest आप रख दो, क्योंकि आपने Compound Interest को निकाल लिया है। इसको भी थोड़ा सा हरा कर देते हैं, सब एक जैसे हो जाएंगे। तो देखो आप बोलोगे कि सर मैंने सी ए क्या किया, निकाल करके रख दिया, फिर आगे वाले पेज में एस आई निकाल के रख दिया, सी आई भी मैंने निकाला रख दिया, और इन दोनों का डिफरेंस कितना होना चाहिए सर, तो एक सौ अस्सी होना चाहिए। अब तो ये बच्चा बच्चा भी कर देगा, ठीक है। यहाँ पे चाइना से जो बच्चा उठ के आएगा वो भी इसको सॉल्व कर लेगा कि यहाँ पे प्रिंसिपल का वैल्यू क्या होगा। बोलो बोलो बोलो, समझे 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 कि नहीं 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 नहीं। आप बोलेंगे सर चार सौ और दस का एलसीएम सर चार सौ होता है। आप बोलेंगे यहाँ पे वन ट्वेंटी नाइन पी ही हो जाएगा। कितना पी हो जाएगा, तो आप बोलेंगे वन ट्वेंटी नाइन पी हो जाएगा। माइनस में आप क्या करेंगे, दस को यहाँ पे देखो जीरो से जीरो कैंसिल हो गया, चालीस बचा, यानी चालीस को तीन से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, तो आप बोलेंगे एक सौ बीस पी आएगा सर। बिल्कुल आप ही के कहने के हिसाब से एक सौ बीस पी आएगा। आप एक सौ उनतीस में से एक सौ बीस घटा देंगे तो बोलेंगे नाइन पी बाई फोर हंड्रेड आएगा सर। और इधर क्या आएगा, तो यहाँ पे वन हंड्रेड एट्टी आएगा। आप बहुत चालाक हो, न्यूमरेटर से न्यूमरेटर को उड़ा दोगे तो यहाँ पे बोलोगे नाइन टू ज़ा एट्टी, एटीन, यानी कि ट्वेंटी बचेगा। तो फाइनली अब यहाँ पे आप पी की वैल्यू क्या बताओगे मेरे भाई, तो बोलोगे सर चार सौ को दो से मल्टीप्लाई करोगे तो एग्जैक्टली आठ सौ आएगा, और उसमें आप एक और जीरो बैठा दो, यानी कि जो सर फाइनल आंसर हो गया वो प्रिंसिपल का क्या निकल के आ गया, तो आठ हज़ार रुपये निकल के आ गया। हेंस द रिक्वायर्ड सम जो होगा वो आपका एट हंड्रेड, एट थाउजेंड हो जाएगा। क्लियर है, समझ में आ गया? तो ऐसे क्वेश्चंस कल को आपको एग्जाम में दिए जाएंगे तो बन जाएगा, बिल्कुल बन जाएगा। बहुत आसान है इस तरीके के क्वेश्चंस को करना, ठीक है ना। समझ रहे हो ना बात, बिल्कुल समझ रहे हो, बिल्कुल समझ रहे हो।
क्या मेरे बच्चे बताएंगे? अगर आपको यहाँ पे चीज़ें समझ में आ गई होंगी तो फिर मैं आगे बढ़ूंगा, क्योंकि आगे बढ़ूंगा तभी चल के मैं आपको कुछ और बातों को बता पाऊंगा। अगर आप समझ चुके हैं तो बताइए जल्दी से। बहुत अच्छा कॉन्सेप्ट आगे बताने वाले हैं। अब यहाँ पे देखिए इतना कुछ आपने समझ लिया, तो कुछ Compound Interest के एप्लीकेशन है और वो कौन सा एप्लीकेशन है तो इन बातों को समझिएगा, आपके एग्जाम में इससे भी क्वेश्चन आते हैं। एप्लीकेशन में कभी-कभी आपको पता है क्या कर देगा, आपको बोलेगा कि इंक्रीज और डिक्रीज जो पॉपुलेशन होते हैं उस पे बेस्ड आपको क्वेश्चन दे देगा। या तो पॉपुलेशन इंक्रीज करेगा और नहीं तो वही पॉपुलेशन आपका डिक्रीज करेगा। तो इंक्रीज डिक्रीज पॉपुलेशन पे आपके क्वेश्चन आ जाएंगे, ठीक है। या फिर आपके और क्या हो सकते हैं तो सुन लेना, यहाँ पे बैक्टीरिया का जो रेट होता है ना, ग्रोथ ऑफ बैक्टीरिया, ठीक है, यहाँ पे ग्रोथ ऑफ बैक्टीरिया पे भी आपके क्वेश्चंस आ जाते हैं, ग्रोथ ऑफ बैक्टीरिया। अब यहाँ पे कैसे क्वेश्चंस आते हैं तो वो मैं आपको क्वेश्चंस अभी कराने वाला हूँ, तो फिर आप समझ जाएंगे। अब देखो किसी मशीन का वैल्यू घट गया, किसी मशीन का दो साल के बाद वैल्यू बढ़ गया, तो मशीन का वैल्यू घटना और वैल्यू बढ़ना भी इसी Compound Interest पे क्वेश्चंस आते हैं। तो यहाँ पे हो जाता है डेप्रीसिएशन। क्या पढ़ेंगे? डेप्रिसिएशन पढ़ेंगे। डेप्रिसिएशन का मतलब के वैल्यू घटना। Depreciation in the value of machine, in the value of machine, machine का वैल्यू अगर घट जाता है तो उसके क्वेश्चंस को कैसे करेंगे। तो ये वन नंबर और थ्री नंबर बहुत ही फेमस एप्लीकेशन है, इस पे बेस्ट आपको क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो बोलोगे कैसा क्वेश्चन आता है सर, एक दो क्वेश्चन करके आप हमको दिखाइए। तो देखो बस हम यही पहला क्वेश्चन लिखने वाले हैं, यही तो हम जानना चाह रहे थे कि आप लोग बोलेंगे दिखाइए। देखो किसी जगह का जो पॉपुलेशन है, पॉपुलेशन कहने का मतलब होता है क्या है कि आबादी, the population of a town, कोई एक छोटा सा मोटा सा शहर है और उसकी जो पॉपुलेशन है ना वो एग्जैक्टली कितना है, तो हम आपको बता दें एक लाख छिहत्तर हजार चार सौ है, ठीक है। यहाँ पे आप समझ लेना। In the year, in the year यहाँ पे समझेंगे कौन सा ईयर में है, तो इन द ईयर दो हज़ार नौ, दो हज़ार नौ में कितना पॉपुलेशन है, तो एक लाख छिहत्तर हजार चार सौ। It increases at the rate of पाँच परसेंट। अच्छा जी, यहाँ पे बताया गया है कि इसका पॉपुलेशन बढ़ता है, it increases at the rate of, at the rate of five percent, five percent के रेट से जो है इसका बढ़ता है। क्या बढ़ता है? पॉपुलेशन बढ़ जाता है। देन आपको यहाँ पे ये बातें कही गई हैं।
कि सबसे पहले जो क्वेश्चन आपसे किया गया है डियर स्टूडेंट, ये आपको बताना है कि what would be the population in year 2011, what will be, what will be population. आपको ये बताना है कि पॉपुलेशन कितना होगा, कब कितना होगा, तो in the year 2011, in the year 2011, 2011 में पॉपुलेशन क्या होगा। आपकी कान खड़ी हो जाएगी। आप बोलेंगे सर इतना इजी क्वेश्चन पूछ सकता है। देखो सर यहाँ पे 2009 में जो उसकी पॉपुलेशन थी वो कितनी थी, तो आप बोलेंगे कि सर यहाँ पे देखिए 2009 चल रहा है और इतनी पॉपुलेशन है। अगला जो 2010 आएगा तो 2010 में पॉपुलेशन क्या होगा, तो इसमें कितना बढ़ जाएगा, तो आप बोलेंगे 5% बढ़ जाएगा। बोलो 5% बढ़ जाएगा ना एग्जैक्टली, तो आप बोलेंगे ठीक है सर 5% बढ़ के कुछ आएगा। फिर अब जो 2011 आएगा मेरे बच्चे, तो 2011 में अब इसका 5% नहीं बढ़ेगा, 2010 वाले का 5% बढ़ेगा। यानी इसमें क्या करना, 5% निकाल करके जोड़ देना, तो ये वाला आपको पॉपुलेशन निकल के आ जाएगा। तो इसीलिए आप देख रहे हो हर साल यहाँ से यहाँ जो पॉपुलेशन बढ़ा और यहाँ से यहाँ जो पॉपुलेशन बढ़ा, ये कंपाउंडेड बढ़ा। कंपाउंडेड कहने का मतलब कि बढ़ के जो हो गया, ये जो पॉपुलेशन हमारा 5% बढ़ा उसको हमने ऐड कर दिया। ऐड करने के बाद इसको हमने अमाउंट मान लिया, ठीक है। अमाउंट में कैसे हम लोग ऐड कर देते हैं प्रिंसिपल को और इंटरेस्ट को, तो अमाउंट आ गया। अब फिर इसका बढ़ेगा। Compound interest में भी तो वही होता है कि अगर हम 2009 में इतना रुपया लिए होते, रेट हमारा 5% होता, तो 2010 में हम क्या करते, 5% निकाल करके तो देते ही देते। अब बोलते दोनों को जोड़ दो। अब जोड़ने के बाद जो पैसा आएगा उसको अब तुम अमाउंट मान, उसको प्रिंसिपल मान लो, और इस प्रिंसिपल में तुम अगले साल क्या करना, 5% बढ़ा करके देना। इसका मतलब आपको ये बात समझ में आ गया मेरे प्यारे बच्चे कि यहाँ पे कंपाउंडेड बढ़ रहा है, इसीलिए हम लोग क्या करते हैं कि इसको compound interest वाले जैसे चैप्टर में बनाते हैं, ठीक है। चलिए एक बच्चे का आंसर भी आया है, देखते हैं कि वो आंसर सही है या फिर गलत है। हम यहाँ पे बोलेंगे कि पॉपुलेशन जो है वो कब का पॉपुलेशन, तो पॉपुलेशन इन द ईयर, कौन से ईयर में, तो इन द ईयर 2009, 2009 में हमारा क्या पॉपुलेशन है, तो आप बोलेंगे सत्रह हजार, एक लाख छिहत्तर हजार चार सौ, ठीक है। अच्छा, रेट ऑफ इंक्रीज किस रेट से इंक्रीज करता है, तो आप यहाँ पे बोलेंगे रेट ऑफ इंक्रीज हो जाएगा सर 5%, हर साल 5% ये अपना बढ़ जाता है। तो अब आपको यहाँ पे देखना है टाइम कितना दिया गया है, तो आपको यहाँ पे टाइम दिया गया है पॉपुलेशन इन 2011।
अब आपको क्या निकालना है, पॉपुलेशन इन 2011। इसका मतलब ये निकालना है कि पॉपुलेशन आफ्टर 2 इयर्स, यही निकालना है ना, बिल्कुल। तो पॉपुलेशन आफ्टर 2 इयर्स जो होंगे वही आपको निकालना है, यानी कि टाइम की वैल्यू क्या दे रखी है, 2 इयर्स दे रखी है। तो सिंपल सी बात है कि आप यहाँ पे फॉर्मूला लगा देंगे। क्या फॉर्मूला लगा देंगे, तो आप बोलेंगे कि पॉपुलेशन आफ्टर 2 इयर्स कितना होगा, तो P into one plus R, देखो principal into one plus R by hundred to the power N होता है ना, तो यहाँ पे प्रिंसिपल के जगह अब आप इस पॉपुलेशन का वैल्यू लेंगे। आप बोलेंगे 1,76,400 है, ये हो गया हमारा population into one plus R by hundred, तो वन प्लस रेट कितना है, तो 5 है। अब बाई में आप क्या करेंगे, तो बाई में आप 100 करेंगे। कितने सालों के लिए बोल रहा है, तो 2 सालों के लिए बोल रहा है, तो आप 2 रखोगे और इसको सॉल्व करोगे तो सॉल्व समझ में आ जाएगा। बहुत सारे बच्चे यहाँ पे live हैं, आप छोटा सा काम करें कि इस वीडियो को लाइक कर दें और अगर आप नए देख रहे होंगे तो चैनल को subscribe कर लीजिएगा और यहाँ पे ध्यान दीजिएगा कि अब इसे कैसे सॉल्व किया जाएगा। आप जल्दी से इसको सॉल्व कर लो मेरे प्यारे बच्चों। आप बोलोगे सर इसको सॉल्व करना बहुत आसान, पहले ब्रैकेट वालों को सॉल्व कर लेंगे तो 1,76,400 रहने दो। आप बोलोगे एक सौ इकाई एक सौ में 5 जोड़ोगे तो आप बोलोगे एक सौ पाँच बाई सौ हो जाएगा सर, इसका स्क्वायर कर लेंगे। बोलो ना, समझ में आ रहा है? हाँ भाई समझ में आ रहा है सर, इतनी छोटी छोटी सी बातें आप हमें दे देते हैं और पूछते रहते हैं कि समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है। मुझे तो समझ में आ ही रहा है, आप टेंशन ना लें सर, आप एकदम से आराम से पढ़ाते रहें, हम बढ़ते रहेंगे। तो आपके दिमाग में बात चल रही होगी कि इस 100 और 105 को कट्टो पिट्टो कर दो। आप बोलोगे 5 से ये उड़ने वाला है सर, पाँच दूना दस, हाँ पाँच इकाई पाँच, इसको क्या करो 5 से 20 बार में उड़ा दो, बीस पच्चीस सौ होता है। तो तुम बोलोगे देखिए सर हमने जब इसको कटाया पिटाया तो यहाँ पे ट्वेंटी वन बाई ट्वेंटी बचा, अब इसका स्क्वायर है तो स्क्वायर कर देंगे। डियर स्टूडेंट अब आपको कैसे सॉल्व करना है तो यहाँ पे देख लेंगे, 1,76,400 रहने दो। अब यहाँ पे देखो इक्कीस बाई बीस को दो बार लिखो, अभी मल्टीप्लाई नहीं करना, पहले आप इसको लिख लेना, कोई कटने वाला होगा तो आप कटा देना, क्योंकि तुम्हारे नीचे में कुछ नालायक बैठे हुए हैं और ये एकदम से निशाना साधे हुए हैं कि ऊपर वाले को उड़ा देना है अपने को, तो ऊपर वाले को उड़ाना है, कैसे उड़ाना है तो आप यहाँ पे देख लेना। बच्चों को असल में दिक्कतें कहाँ आती है, कॉन्सेप्ट समझ जाता है, बट लीजिए सर इतना बड़ा आ गया, हमें पूरा समझ में नहीं आ रहा है सर, अब हम कैसे सॉल्व करेंगे सर, हटाइए नहीं पढ़ना है। भैया मेरे रोने से काम चलेगा क्या? आपको समझना पड़ेगा कि स्टेप्स क्या होते हैं सॉल्व करने के और उसी तरीके से सॉल्व करके आपको आगे बढ़ना पड़ेगा। चलो तुम बहुत प्यारे बच्चे हो, तुम लोग मन लगा के पढ़ते हो, I hope कि बहुत अच्छा करोगे अपने अपने लाइफ में, क्योंकि मेहनत अभी से ही शुरुआत कर रखे हो। 8th class में बच्चा इतने गहराई से पढ़ेगा तो आगे चल के ज़रूर बहुत अच्छा करेगा।
अब आप बोलोगे सर देखिए ये जीरो ये जीरो से हमसे रहा नहीं जा रहा है, हमें मन कर रहा है कि कब इसको काट के हटा दो, तो आपने इसको काट के हटा दिया। अब देखिए यहाँ पे ये दो दूनी चार हुआ ना, तो बिल्कुल चार से ये कटने वाला है, चार चौका सोलह बोल देना, फिर सोलह बन जाएगा, चार चौका सोलह बोल देना और यहाँ पे एक बच जाएगा। बोलोगे यस सर यस सर समझ में आ रहा है, अब टेंशन वाली बात नहीं है, आपने तो बहुत आसानी से समझा दिया। तो यहाँ पे देख मेरे लाल मेरे सोना, आप क्या बोलोगे कि यहाँ पे चार सौ इकतालीस है, इक्कीस इक्कीस का स्क्वायर क्या होता है, चार सौ इकतालीस होता है। लो चार सौ इकतालीस और चार सौ इकतालीस को आप किसी भी तरीके से मल्टीप्लाई कर देना, तो I hope multiply करने पे आपको कितना आएगा, मल्टीप्लाई करने पे आपको कितना आ रहा है डियर स्टूडेंट, जो आपको आएगा वही यहाँ पे आंसर हो जाएगा, ठीक है। आपको मल्टीप्लाई करने पे जो भी आएगा डियर स्टूडेंट वो आपका आंसर होगा। तो मुझे जहाँ तक लगता है कि आपका जो आंसर है वो एग्जैक्टली ये आना चाहिए, ठीक है। तो आप बोलोगे कि सर दो साल के बाद जो है वो पॉपुलेशन अपना इतना हो जाएगा। तो सभी बच्चे कमेंट करके बताएं हमें, कंप्लीट आग लगा दो, ठीक है। तो आप बोलोगे कि सर ये सर बहुत इजी था, ये हमें यहाँ तक की बातें समझ में आ गई है, लेकिन इसमें एक और क्वेश्चन दिया, ये तो दो साल के बाद का दिया हुआ है। अगर कल को तुमसे ये पूछ ले कि नहीं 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 हम दो साल का बात करनी है, आप दो साल पहले का बताओ, तो कैसे बताओगे? तो तुम्हारा दिमाग बोलेगा कि अब सर दिमाग अपना काम नहीं कर रहा है, अब हमारा दिमाग कैसे काम करेगा। तो चलिए हम आपका दिमाग कराने के लिए इन सभी को ले चलते हैं उठा के। अब बोलते हैं कि चलो भैया मेरे बच्चों को थोड़ा सा दिमाग खोल करके बताओ कि कैसे सॉल्व करना चाहिए, कैसे नहीं करना चाहिए। वो सभी क्वेश्चंस यहाँ पे आ गए हैं, लेकिन लग रहा है कि हमें क्वेश्चन सारा मिला नहीं है, ठीक है। कुछ ही लोग कॉपी हुए और कुछ लोग नालायक की तरीके से यहीं पे बैठे रह गए। समझ में तुम्हें नहीं आता है, मैं तुम्हें कॉपी कर रहा हूँ इसका मतलब तुम ड्रामा कर रखे हो, तुमको मैं कहीं और ले चलना चाह रहा हूँ, तुमको कहीं और घुमाना चाह रहा हूँ और तुम यहीं पे बैठना रहना चाह रहे हो। चलो आराम से सभी लोग एक साथ चलो, चलेंगे भाई, मौज मस्ती करेंगे, मजा आएगा अपने को। हाँ अब लग रहा है कि मैंने सभी को घेर लिया है, मैंने कॉपी कर लिया है, कॉपी करके अब आगे बढ़ते हैं। आगे बढ़ के यहाँ पे ला करके सभी को मैंने एकदम अच्छे से कंप्लीटली पटक दिया। बोला भैया देखो अब जो पॉपुलेशन है वो तो ठीक है तुम्हारा, हम समझ रहे हैं कि दो हज़ार नौ में कितना पॉपुलेशन था, पाँच परसेंट के हिसाब से तुम बढ़ते हो, लेकिन अब क्वेश्चन तुम्हारा बदल गया है। क्वेश्चन बोल रहा है कि what was its population, what was its population, इसका पॉपुलेशन क्या होगा, पॉपुलेशन, और कब के बारे में पूछा है, what was its population in year two thousand seven. आपको बताना है कि दो हज़ार सात में इसका पॉपुलेशन क्या था। लो भैया मेरे को दो हज़ार सात वाला पॉपुलेशन पता ही नहीं, पीछे वाला पॉपुलेशन हमें नहीं पता है। तो जब पीछे वाला पॉपुलेशन पूछे ना तो एग्जैक्टली आप पीछे वाले पॉपुलेशन को एक्स मान लेंगे। Let population in, let population was, population was, let population, कौन से ईयर में, let population in 2007, 2007 was x, मान लेते हैं कि x रहा होगा, भाई मेरे क्या रहा होगा, x रहा होगा, और हर साल पाँच परसेंट बढ़ता है। तो अब तो आप यहाँ पे निकाल लोगे कि अब हमें अभी पॉपुलेशन अभी के बारे में हमें पता है कि अभी का जो प्रेजेंट पॉपुलेशन है वो इतना है, यानी कि 2007 का पॉपुलेशन आपको पता है, तो पॉपुलेशन 2009 में कितना हो जाएगा, तो 9 वाला आपको पता है, इसीलिए आप बोल रहे हो कि पॉपुलेशन इन 2009, तो 2009 में जो पॉपुलेशन होगा तो आप बोलेंगे कि देखिए यहाँ पे आपको क्या करना होगा, प्रिंसिपल इंटू, देखो दो साल पीछे से दो साल आगे की तरफ बढ़ रहे हैं, तो पहले हम प्रिंसिपल को क्या मान लेंगे, एक्स मान लेंगे, तो principal into one plus R by hundred. अब यहाँ पे आपका आर क्या है, तो रेट पाँच परसेंट से बढ़ रहा है तो फाइव बाई हंड्रेड हो जाएगा, और टू दी पावर एन, दो हज़ार सात से दो हज़ार नौ की तरफ आ रहे हो, इसीलिए दो साल का गैप है तो आप पावर टू दे दोगे। और दो हज़ार नौ का ही क्यों निकालें, तुम्हारे दिमाग में चलेगा सर आगे का भी निकाल सकते हैं, तो दो हज़ार नौ का ही हमने इसलिए निकाला क्योंकि दो हज़ार नौ का यहाँ पे दिया हुआ है। देखो कल को अगर आपको पीछे से पूछे ना कि दो साल पीछे तीन साल पीछे का पॉपुलेशन क्या होगा, तो दो साल पीछे तीन साल पीछे का आप एक्स मान लो और प्रेजेंट वाला निकाल लो, ठीक है, और प्रेजेंट वाला के इक्वल कर दो। जैसे कि प्रेजेंट वाला दो हज़ार नौ में कितना पॉपुलेशन है, तो यहाँ पे सत्रह छः चार सौ है, तो बस इसके इक्वल हो जाएगा एक्स और इंटू, देखो एक सौ पाँच बाई आप क्या कर लेना, तो यहाँ पे एक सौ पाँच बाई हंड्रेड कर लेना और इसका स्क्वायर कर देना। इसको तो बहुत जल्दी से कर सकते हो, पाँच से इक्कीस बार में गया और पाँच से बीस बार में गया, तो आप यहाँ पे बोलेंगे कि सर देखिए एक छिहत्तर चार सौ ये इक्वल हो गया, किसके इक्वल हो गया, तो x और इंटू में इक्कीस बाई बीस और फिर में इंटू इक्कीस बाई बीस। बोलो ये बात समझ में आया क्या, क्योंकि देखो इक्कीस बाई बीस का स्क्वायर था, इसीलिए इक्कीस बाई बीस को हमने क्या किया ना, दो बार मल्टीप्लाई करके लिख लिया है। अब बोलोगे सर इसको ऐसा कीजिए कि लेकर के कहीं और चलिए, तो हमारे पास बहुत सारा प्लॉट मैंने ले रखा है, हम उसको वहीं ले चलेंगे। देखो पूरे खाली प्लॉट ही पड़े हुए हैं यहाँ पे, हम इसको यहाँ पर लेकर के चले आए और हम बोले कि देख अभी तेरे को नालायक की तरह उड़ा देंगे। कैसे उड़ाएंगे तो समझ लेना। तो यहाँ पे देखो पहले आप इक्कीस सात से कट रहा है तो ये भी आपका सात से कट रहा होगा, सात दूना चौदह, सात पचे पैंतीस, हाँ कट रहा है। यहाँ पे बोलोगे सात तिया इक्कीस, तो आप बोलोगे यहाँ पे भी सर सात दूना चौदह, तीन बचा छत्तीस हो गया, सात पचे पैंतीस और एक बचा चौदह हुआ, सात दूना चौदह और डबल जीरो आप लिख दो। फिर आप बोलोगे कि सर ये तीन से भी कट रहा है, कट रहा है ना तीन से, तो बिल्कुल आप तीन से कट रहा है तो आप तीन से कटा देंगे। बोलेंगे सर ये फिर तीन से भी कट रहा है, आ, तीन अठे चौबीस, तीन चौका बारह, यहाँ पे हो गया। अब देखो सात तिया इक्कीस और सात से कितने बार में कटेगा तो बारह सौ बार में, फिर ये तीन से कितने बार में कट जाएगा तो चार सौ बार में, ठीक है, इतना तो समझ गए। तो अब आपको x की वैल्यू क्या आ जाएगी मेरे भाई, तो आप बोलेंगे कि सर इधर x बच जाएगा, चार सौ में बीस और बीस मल्टीप्लाई होगा तो दो दूना चार और चार चौका सोलह, तो आप बोलेंगे सोलह पे दो और दो चार जीरोस हो जाएंगे, यानी कि ये आपका पॉपुलेशन था। कब था, तो दो हज़ार सात में आपका पॉपुलेशन था। बोलो क्लियर हो गया, बताओ जल्दी से। तो इसका हम शॉर्टकट भी बताएंगे, शॉर्टकट भी करने का क्या तरीका होता है। कल को अगर ऐसे क्वेश्चन तुम्हारे ऑब्जेक्टिव में आ जाए तो तुम कैसे करोगे, अगर तुम कमेंट करके बताओगे तो फिर हम आपको बताएंगे। बोलिए। तो आप बोलेंगे यस सर ये बातें हमें समझ में आ गई। तो देखो इसको करने का शॉर्टकट क्या होता है, मैं दोनों का शॉर्टकट बता देता हूँ, और वो कौन से दोनों का शॉर्टकट बताता हूँ तो आप यहाँ पे ध्यान रखिएगा। देखिए इस वाले का मैं आपको शॉर्टकट बता रहा हूँ। अगर आपको यहाँ पे क्वेश्चन एक बात दे दिया जाए, वो कौन सी बात दे दिया जाए कि अभी प्रेजेंट में कितना है, तो एक लाख छिहत्तर हज़ार चार सौ है, ठीक ना। चलो मैं यहाँ पे लिखता हूँ कि प्रेजेंट में जो पॉपुलेशन है वो कितना है, एक लाख छिहत्तर हज़ार चार सौ है। चलिए भैया यहाँ पे प्रेजेंट में जो पॉपुलेशन है वो एक लाख छिहत्तर हज़ार चार सौ है। अब हर साल कितना परसेंट बढ़ता है, तो हर साल दो दो सॉरी पाँच पाँच परसेंट बढ़ता है। तो अगले साल इसका क्या हो जाएगा, तो अगले साल ये अब हंड्रेड परसेंट नहीं रहेगा, एक सौ पाँच परसेंट बन जाएगा। तो आप यहाँ पे क्या बोलेंगे कि एक सौ पाँच परसेंट सर निकाल दो, ये अगले साल का पॉपुलेशन होगा। अब क्या बोलोगे कि एक और साल आगे चलना है तो उसका पॉपुलेशन क्या हो जाएगा, तो आप बोलोगे कि सर फिर ये पूरे का एक सौ पाँच परसेंट हो जाएगा। बोलो ये बात क्लियर हुआ क्या? बिल्कुल क्लियर हो गया। अब जहाँ जहाँ कटने वाला आप कटा देंगे, ये पाँच से इक्कीस बार में, पाँच से बीस बार में, पाँच से इक्कीस बार में, पाँच से बीस बार में। यहाँ पे आप बोलेंगे ये डबल ज़ीरो से यहाँ पे डबल ज़ीरो हो गया, दो दूनी चार से यहाँ पे आप कटाओगे चार चौका सोलह, चार चौका सोलह, चार एक चार, तो फिर देखो आपको चार सौ इकतालीस और इंटू में इक्कीस और इंटू इक्कीस आया कि नहीं आया। आप बोलोगे चार सौ इकतालीस और इंटू में इक्कीस का स्क्वायर भी चार सौ इकतालीस होता है, तो पिछले बार भी वही आया था। आप क्या बोलोगे कि एग्जैक्टली सर यहाँ पे इतना आंसर आने वाला है। आपने यहाँ पे क्या क्या स्मार्ट अप्रोच से सॉल्व कर लिया, ये रहा आपका स्मार्ट अप्रोच। बोलो डियर स्टूडेंट, ये आप जब ऑब्जेक्टिव करना होगा कभी तो ऑब्जेक्टिव के लिए आप ऐसे सोच सकते हो। हमें लगता है कि आपको समझ में आ गया होगा कि ऑब्जेक्टिव से कैसे होंगे। चार सौ इकतालीस इंटू चार सौ इकतालीस, हमने कुछ नहीं किया, जो अभी का पॉपुलेशन ना अगले साल पाँच परसेंट बढ़ जाएगा तो मैंने एक सौ पाँच परसेंट निकाल दिया, और जो आया यहाँ तक फिर हमने इसका एक सौ पाँच परसेंट निकाला, क्योंकि हमें पता है कि उसके अगले साल भी फिर पाँच परसेंट बढ़ेगा, तो इसी का बढ़ेगा ना भाई, पूरे का तो बढ़ेगा।
तो पूरे का हमने निकाल दिया। तो I hope आपको समझ में आ गया होगा। सभी बच्चे कमेंट करके थम्स अप करके हमें बताएंगे कि आपको कितनी बात समझ में आई है और कितनी बात समझ में नहीं आई है। तो हम आगे बढ़ जाते हैं। तो देखो उसको एक और क्वेश्चन था ना, उसका भी हम आपको शॉर्टकट बताते हैं। वो कौन सा क्वेश्चन था, ये वाला क्वेश्चन का बोल रहा है कि दो साल पहले कितना पॉपुलेशन रहा होगा। अब यहाँ दो साल पहले की बात कर रहा है तो कोई दिक्कत नहीं है, दो साल पहले वाला भी पॉपुलेशन हम निकाल लेंगे। देखो दो साल पहले पॉपुलेशन हम मान लेते हैं कि एक्स रहा होगा, फिर क्या होगा कि दो साल पहले पॉपुलेशन एक्स रहा होगा तो अगले साल पाँच परसेंट बढ़ गया होगा तो एक सौ पाँच परसेंट हो गया होगा, तो एक सौ पाँच बाई हंड्रेड कर लेंगे। फिर अगले साल बढ़ के क्या हो गया होगा तो एक सौ पाँच परसेंट आपका पॉपुलेशन बढ़ा होगा, तो फिर आप बोलेंगे कि एक सौ पाँच परसेंट हो जाएगा, तो ये आपने कर लिया एक सौ पाँच परसेंट, ठीक है। तो अब ये क्या होगा, तो ये प्रेजेंट पॉपुलेशन आ गया, पर प्रेजेंट पॉपुलेशन कितना है, एक लाख छिहत्तर हजार, भूल गया मैं कितना है, कितना है प्रेजेंट वाला, एक लाख छिहत्तर हजार चार सौ है। तो आप यहाँ पे बोलोगे कि एक लाख छिहत्तर हजार चार सौ के इक्वल होगा। यही हो गया आपका स्मार्ट अप्रोच। आपने एक ही बार में एग्जैक्टली चीज़ों को सोचा और आपने यहाँ पे सॉल्व भी कर लिया। बोलो बोलो बच्चों बोलो, अगर आपको समझ में आ गया हो तो। आप बोलेंगे ये सर बहुत आसान है, हमने ये मान लिया कि दो हज़ार सात में था, ये कब का था, पॉपुलेशन दो हज़ार सात में था, पाँच परसेंट बढ़ के ये वाला पॉपुलेशन कहाँ से कहाँ तक आपका दो हज़ार आठ में हो गया होगा, तो आप बोलेंगे ये सर ये कंप्लीट पॉपुलेशन दो हज़ार आठ का होगा। अब देखिए सर इस पूरे दो हज़ार आठ का मैंने पाँच परसेंट बढ़ा के एक सौ पाँच परसेंट निकाल दिया, तो ये पूरा जो पॉपुलेशन है वो आपका दो हज़ार नौ का होगा, और ये भी आपको पत-, पता है ना कि दो हज़ार नौ का पॉपुलेशन है। अब आप इसको सॉल्व करेंगे तो सॉल्व करेंगे तो ठीक उतना ही आंसर आएगा जितना आंसर आया हुआ था। तो आप बोलोगे यहाँ पे सोलह पे एक दो तीन चार चार जीरो डाल, डाल दो सर, तो यही आपके एक्स की वैल्यू हो जाएगी। बोलिए बच्चों क्लियर हो गया क्या? यस यस, आपको समझ में आ चुका है। तो इस तरीके के क्वेश्चंस आपको कल को एग्जाम में दे दिए जाएंगे, तो आपको घबराना नहीं है, आपको बना लेना है। तो इसी तरीके से करके कुछ मशीन की जो प-, मशीन की जो रेट होती है ना, वो कभी बढ़ती है और वो कभी घटती रहती है। तो आपको यहाँ पे कुछ क्वेश्चंस दिए जा रहे हैं, उस पे बेस्ड आपको यहाँ पे क्वेश्चंस को करने हैं। तो मैं यहाँ पे क्वेश्चन दे देता हूँ कि इन ए सर्टेन एक्सपेरिमेंट, सुनना, इन सर्टेन एक्सपेरिमेंट, एक आपका एक्सपेरिमेंट हो रहा है और इस एक्सपेरिमेंट में ये देखा गया है the count of bacteria, the count of bacteria, bacteria का जो काउंट है ना वो एग्जैक्टली क्या हो रहा है, इंक्रीज हो रहा है। और वो कैसा इंक्रीज हो रहा है, वॉज इंक्रीजिंग, और किस तरीके से इंक्रीजिंग है तो उसका कुछ रेट बता दिया गया है। तो at the rate of at the rate of 2.5% per hour. अच्छा, एक घंटे में वो कितना बढ़ जा रहा है, तो 2.8% बढ़ रहा है। तो इनिशियली पहले उसका कितना बैक्टीरिया था, तो initially the count was, the count was, मैंने बोला था ना कि बैक्टीरिया पे भी क्वेश्चंस आते हैं, तो वही वाला यहाँ पे आपको क्वेश्चन है। 512000, यानी कि कितना हो गया यहाँ पे 512000, इक्यावन लाख, अ, बीस हजार हो गया। तो पहले हमारा इतना ह-, बैक्टीरिया का काउंट था, बैक्टीरिया का संख्या था। Find the bacteria at the end of 2 hours. अब लो भैया ठीक वैसा ही हो गया question. Find the bacteria after 2 hours, after 2 hours, तो 2 घंटे के बाद बैक्टीरिया कितना हो जाएगा। तो आप बोलोगे कि सर यहाँ पे आसान है, ठीक है। एक बच्चा बोल रही है कि सर मेरा नेट ही नहीं चल रहा है, तो नेट नहीं चल रहा है तो तुम चलना शुरू कर दो ना। तुम कैसे चलोगे? अगर तुम नीचे घर पे बैठोगे तो छत पे चले जाओगे, तो आपका नेट वहाँ पे चलना शुरू कर देगा। और अगर छत पर भी नहीं चले तो आप सीढ़ी रूम पे चढ़ जाना, तो और नेट चलना शुरू कर जाएगा। सीढ़ी रूम पर भी नहीं चले तो सीढ़ी रूम के ऊपर सीढ़ी लगा करके आसमान पे चढ़ जाना, तो कहीं हो सकता है कि आपका नेट चलने लगे। आसमान पे कहने का मतलब, और अगर उस पर भी नहीं काम करे तो सीढ़ी उठाना, मोहल्ले वाले को दो चार लोगों को पकड़ना और टावर के पास लेकर के चले जाना, टावर पे सीढ़ी लगाना और टावर पे फटाफट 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 एकदम ऊपर बैंड के पास जा करके बैठ जाना, तो तुम्हारा नेट चलने लगेगा। <laughs> सर मेरा नेट नहीं चल रहा है सर, क्या करें सर, अब हमसे नहीं होगा सर, छोड़ दीजिए सर, अब आप अगले दिन पढ़ा दीजिएगा सर। <laughs> रो लो बेटा रो लो। <laughs> देखो असल बात है ना कि जी हाँ, नेट का प्रॉब्लम है तो उसमें ना मेरी दिक्कत है और ना ही आपकी दिक्कत है, वो तो असल में नेट का दिक्कत है। तो नेट का दिक्कत है तो रहने दो, कोई बात नहीं है। जब आपका नेट चलेगा तो आप अच्छे से प्यार से देख लेंगे। जिन बच्चों का नेट चल रहा है, नेट के साथ साथ दिमाग चल रहा है, तो ध्यान दीजिए। कुछ बच्चों का नेट चल रहा है लेकिन दिमाग ही नहीं चल रहा है, जो कम से कम कमेंट भी किया करे। तो देखो यहाँ पे, तो आप बोलोगे सर टेंशन मत लें, यहाँ पे 2 घंटे के बाद क्यों निकालनी है ना, कितना परसेंट से बढ़ रहा है, तो 2.5% से बढ़ रहा है। तो अब हम प्रिंसिपल मान लेंगे कि, अ, 51,20,000 है। तो अपने को यहाँ पे क्या है ना, फटाफट से यहाँ पे निकालना बैक्टीरिया आफ्टर 2 आवर्स। तो आप ऐसे बोलोगे कि bacteria after 2 hours, after 2 hours, 2 hours के बाद बैक्टीरिया क्या होगा, तो प्रिंसिपल मान लेना 51,20,000, ठीक है, ये आपके क्या हो जाएंगे, आ, 20,000 है कि, ए, कितना है भाई, इकाई दहाई सैकड़ा हजार दस हजार लाख, इक्यावन लाख नहीं है बच्चा, ये पाँच लाख बारह हजार है, पाँच लाख बारह हजार उस वक्त से मैंने बोल दिया कि इक्यावन लाख बीस हजार, पाँच लाख बारह हजार यहाँ पे बैक्टीरिया है, ये आपका प्रिंसिपल हो जाएगा। और प्रिंसिपल इंटू क्या करेंगे, one plus R by hundred to the power N. तो वन प्लस रेट कितना है, तो रेट टू पॉइंट फाइव है, तो टू पॉइंट फाइव बाई हंड्रेड और टू दी पावर एन, यहाँ पे एन की वैल्यू क्या है, दो घंटे के बाद बोला तो यहाँ पे दो रख देंगे, दो दिन के बाद बोलता तो दो रख देते, लेकिन आपको रेट दिया होता पर आवर नहीं पर डे दिया होता, तब यहाँ पे दो दिन देता, यहाँ आवर दे दिया तो यहाँ भी आपको आवर ही देगा। इस बात का आप ख्याल रखेंगे थोड़ा सा। अब देखो यहाँ पे ऐसे हो गया, सर ठीक है इतना तो मैं भी कर लिया था, सर मैं भी इतना कर ली थी, लेकिन इसके आगे डेसिमल वेसिमल दे दिया है तो हमको सॉल्व करने में सर दिक्कत होता है, थोड़ा सा आप बता दीजिए कि इसको कैसे सॉल्व किया जाएगा, उसके बाद तो हम यूं ही चुटकियों में सर इसको उड़ा देंगे। हाँ हाँ, अगर मैं बता दूं तो तुम क्यों ना चुटकियों में उड़ा दो, और ना बताऊं तो तुम बोलो कि नहीं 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 अभी तो आपने बताया ही नहीं था। देखो यहाँ पे एक, यहाँ पे पाँच लाख बारह हज़ार रहने देना और वन के जगह वन रखना, प्लस में टू पॉइंट फाइव का देखो ये डेसिमल हटेगा तो बाई में टेन आ जाएगा, ठीक है। तो अब आप यहाँ पे क्या करना है, ट्वेंटी फाइव रहने देना और बाई में हंड्रेड रहने देना, डेसिमल हटाओ और नीचे में एक जीरो बैठा दो। अब तो क्लियर है ना, अब तो दिक्कत नहीं होगा, अब तो तुम्हारे आंखों से आंसू नहीं आएंगे, अब तो तुम्हारे भीगे भीगे आंख नहीं रहेंगे। बोलो अब बोलोगे सर इसको जल्दी से कट्टो पिट्टो कीजिए, पच्चीस से सर ये चार बार में उड़ जाएगा यानी कि चालीस बचा। तो आप यहाँ पे एक बात बोलेंगे, चालीस इकाई चालीस और उसमें आप एक जोड़ेंगे तो आप यहाँ पे बोलेंगे प्यार से कि ये तो इकतालीस बाई चालीस हो जाएगा सर, इकतालीस बाई चालीस का स्क्वायर हो जाएगा। बोलो समझ में आया क्या? तो बिल्कुल समझ में आया। तो आप बोलेंगे कि इकतालीस बाई चालीस का स्क्वायर हो गया। तो अब इसको आप सॉल्व कर लेंगे, जल्दी जल्दी सॉल्व कर लेंगे। तो सॉल्व करने के लिए अपने पास जगह वगह नहीं बचता है, तो क्यों नहीं जगह बचता, और बड़ा सा होना चाहिए था स्क्रीन। हाँ चलो यहाँ पे हम लेकर के चले हैं और इसको आप सॉल्व कर लें मेरे प्यारे बच्चों। तो आप इसको सॉल्व करेंगे तो बोलेंगे कि पाँच लाख बारह हजार सर आप रहने दो और इकतालीस बाई चालीस को दो बार मल्टीप्लाई कर दो। लो भैया इकतालीस बाई चालीस को मैंने दो बार इसलिए मल्टीप्लाई किया क्योंकि उसे यहाँ पे स्क्वायर दिया हुआ था। तो अब आप बोलेंगे सर आप जल्दी से इसको कटाइए, मुझे रहा नहीं जा रहा है, मेरे पेट में अब एग्जैक्टली गुदगुदी लग रही है क्योंकि यहाँ पे नीचे जीरो बैठा है, जीरो बैठा है, जीरो बैठा है, जीरो बैठा है, दो जीरो से दो जीरो को एकदम खचा खचा खटा दीजिए सर। अब यहाँ पे देख लीजिए कि और भी कोई कटने वटने वाला है, चार से कटेगा क्या? कटेगा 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 कटेगा, बिल्कुल कटेगा। ये चार से बोलोगे कि सर चार इकाई चार, ग्यारह बचा, चार दूनी आठ, तीन बत्तीस, चार आठ बत्तीस, तो सर यहाँ पे इतना बच गया। फिर चार से कट जाएगा सर, यहाँ पे चार तिया बारह, चार दूनी आठ, ओ सर तीन सौ बीस बचा। अब क्या करोगे, तीन सौ बीस को मल्टीप्लाई कर देना किससे, इकतालीस इंटू इकतालीस से मल्टीप्लाई कर देना। तो बोलो तीन सौ बीस को इकतालीस इंटू इकतालीस से मल्टीप्लाई करोगे तो फाइनली कितना आएगा बच्चों, आप बोलोगे कि यहाँ पे सर आ जाएगा पाँच तीन पाँच तीन सात नौ दो जीरो, ठीक है, आप मल्टीप्लाई करके देख लेना, इतना आंसर आएगा। तो I hope कि आपको क्लियर हो गया होगा। जब क्लियर हो गया होगा तो जल्दी से कमेंट करके बताओ ना, किस बात का इंतजार करो कि सर बोलेंगे गला फाड़ फाड़ के चिल्ला चिल्ला करके समझ में आया क्या, बताओ ना, तो जा करके बताएंगे। जैसे जैसे चीज़ें समझ में आती जाती है वैसे वैसे बताना शुरू कर दो और बताया करो, ठीक है। चलिए चलिए चलिए, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया, तुम्हें बहुत अच्छे से चीज़ें समझ में आ चुकी हैं। तो देखिए ये तो हो गया आपका एग्जैक्टली बातें यहाँ पे आपको समझ में आ गई। लेकिन जब आपका वैल्यू डेप्रिसिएट करेगा ना, वैल्यू डेप्रिसिएट करने का मतलब क्या हो गया कि अब हम आपको एक नए तरीके के क्वेश्चंस को करा रहे हैं, आप उस क्वेश्चंस को ध्यान देंगे एंड बताएंगे कि वो क्वेश्चन आपको कैसे करना चाहिए कैसे नहीं करना चाहिए। अच्छा सुनो, इसका शॉर्टकट जानना है, शॉर्टकट तुम लोगों को शॉर्टकट की पड़ी रहती है ना कि सर शॉर्टकट भी बता दो। अरे टेंशन लेने की कोई बात नहीं है, यहाँ पे देखो स्मार्ट अप्रोच आप सीख सकते हो, कैसे आप स्मार्ट अप्रोच जान सकते हो, इसका शॉर्टकट कैसे जान सकते हो, बस वही वाला बात हो जाएगा। आप यहाँ पे बोलोगे कि देखिए सर यहाँ पे एग्जैक्टली कितना है, तो पाँच एक दो ट्रिपल ज़ीरो है। अगले आवर में अगले घंटा में ढाई परसेंट बढ़ेगा, तो ढाई परसेंट का मतलब कितना होता है, तो ढाई परसेंट को आप फ्रैक्शन में बदल लो, तो ढाई परसेंट मतलब क्या हो जाएगा कि ढाई बाई हंड्रेड आ जाएगा, ढाई बाई ये हटेगा तो आपको ज़ीरो आ जाएगा। यहाँ पे पच्चीस सौ का सौ, यानी आप क्या बोलेंगे कि एक बाई चालीस होगा सर। इसका मतलब क्या हो गया, ढाई परसेंट बढ़ा, यानी कि देखो ये चालीस का ढाई परसेंट एक है, तो बढ़ के चालीस कितना हो जाएगा, तो इकतालीस हो जाएगा। कितना हो जाएगा, तो इकतालीस हो जाएगा। यानी कि इकतालीस बाई चालीस आपको करना है। इकतालीस बाई चालीस करेंगे तो पहला घंटा में बढ़ेगा, और फिर आप उसका इकतालीस बाई चालीस कर देंगे तो ये आपका दूसरा घंटा में बढ़ जाएगा। और ये इकतालीस बाई चालीस क्या है, तो बेसिकली आपका two point five percent increased value है। ये बात आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है। बोलिए, अगर आपको इतनी बात समझ में आ गई होगी तो I hope, अ, आपको बहुत अच्छा होगा और सारी चीज़ें आपको क्लियर हो गई होंगी। ये आपका स्मार्ट अप्रोच था, तो आप इसको ध्यान में रखो, नहीं ध्यान में रखो चलेगा, बट जो बेसिक होता है ना उस बेसिक को आप ज़रूर ध्यान में रखना, ताकि कल को आपको एग्ज़ाम में ऐसा आ जाए तो आप ज़रूर कर लेना। बोलो बोलो dear student, yes yes yes, ये बात आपने क्लियर कर लिया, बहुत अच्छा। Hi sir, thank you uh, sir, because uh, tomorrow is my maths exam. Mansi cuteness girl. अच्छा अच्छा, ऐसी बात है, तो कोई दिक्कत नहीं है। जब आपका कल एग्जाम है तो आप यहाँ पे देखें, और मैं यहाँ पे अलग-अलग तरीके के क्वेश्चंस को करा रहा हूँ।
जो भी मैंने वीडियो को यहाँ पे आज ब-, क-, किया है वो आप ज़रूर जा कर के शुरुआत से देख लेंगे। I hope आपको ज़रूर कुछ ना कुछ बेनिफिट्स मिलेंगे। और एक lecture को मैंने पहले भी पढ़ाया हुआ है, ठीक है, और जो मैंने पहले पढ़ाया ना एक lecture को, उसको भी आप देख लेंगे। टोटल मेरे compound interest के दो ही lecture बन रहे हैं, तो दोनों को lecture को आप देख लेंगे तो आपके लिए बहुत बेहतरीन होगा। चलिए हम आगे कुछ और क्वेश्चंस को करते हैं, और वो कौन से क्वेश्चंस होंगे तो अब आपके यहाँ पे सामने स्क्रीन पे है। अब यहाँ पे ध्यान दे लेंगे वो कौन सा क्वेश्चन है। अब यहाँ पे डेप्रिसिएशन होगा, ठीक है। अब डेप्रिसिएशन कहने का मतलब कि घटेंगे। मैं आपको पहले एक क्वेश्चन देता हूँ, उसके बाद मैं आपको यहाँ पे बताता हूँ कि the population, अब कहाँ का पॉपुलेशन, कब का पॉपुलेशन, तो वो अब आप यहाँ पे देख लेना कि the population of a town, एक टाउन है, बहुत ही प्यारा सा टाउन है, आप ही का शहर मान लेते हैं। The population of a town two years ago, दो साल पहले की बातें की जा रही है। टू इयर्स अगो वॉज, अब कितना था, तो वो बासठ हजार पाँच सौ था। कितना था, तो बासठ हजार पाँच सौ था। ड्यू टू माइग्रेशन, माइग्रेशन का मतलब समझते हो, हाँ, एक जगह से दूसरे जगह चले जाना, उसे हम लोग कहते हैं माइग्रेशन। तो due to migration to cities, यानी कि सिटीज में माइग्रेशन होने, due to migration to cities it decreases, ये पॉपुलेशन अब घट जाता है। अब वो घट के क्या होता है, तो डिक्रीजेज एवरी ईयर, हर साल घटते रहता है, every year. Due to migration, uh, migration to cities it decreases every year at the rate of four percent per annum, at the rate of, at the rate of four percent per annum. बहुत प्यार से यहाँ पे पढ़ा रहा हूँ, ध्यान देंगे। फोर परसेंट पर एनम, चार चार परसेंट हर साल डिक्रीज करता जाता है population. Find its present population, तो अब आपको बताना है कि इसका आखिर प्रेजेंट पॉपुलेशन क्या होगा। Find its present population, present population. बोलो बच्चों, सबसे पहले आपको क्वेश्चन समझ में आना चाहिए। जब क्वेश्चन समझ में आ जाए ना तो आपको सारी बातें समझ में आ जाएगी। बोलिए यहाँ पे समझाइए कि आपको क्वेश्चन समझ में आ गया क्या। अगर क्वेश्चन समझ में आ जाएगा तो फिर आपको सारी बातें क्लियर हो जाएगी। Sir I am a new subscriber to your channel, thank you thank you, बहुत अच्छी बात है। इसी तरीके से आप वीडियो देखें। हाँ हाँ आबिद हेलो, आ रही है आ रही है तुम्हारी मैसेज आ रही है, ठीक है। यहाँ पे देखो population of a town two years ago, दो साल पहले की बात है, पॉपुलेशन कितना था तो बासठ हजार पाँच सौ। ड्यू टू माइग्रेशन, माइग्रेशन कहने का मतलब कि एक जगह से दूसरे जगह लोग पलायन कर गए, तो डिक्रीज कर रहा है हर साल। कितना डिक्रीज कर रहा है पॉपुलेशन, तो चार चार परसेंट पॉपुलेशन डिक्रीज कर रहा है। तो फाइंड इट्स प्रेजेंट पॉपुलेशन, तो आप यहाँ पे बताएं कि प्रेजेंट पॉपुलेशन क्या होगा। तो देखो भाई, दो साल पॉपुलेशन पहले इतना था, एक साल आगे बढ़ा तो इसमें क्या हो गया होगा, चार परसेंट घट गया होगा, ठीक है। फिर एक साल और आगे बढ़ा तो फिर चार परसेंट घट गया होगा। तो बस वही बात है ना कि आप चार चार परसेंट घटाते चले आओ। तो यहाँ पे आपको क्या करना पड़ेगा, थोड़ा सा ध्यान में रखना पड़ेगा। अगर डिप्रिसिएशन की बातें की जाएंगी, डेप्रिसिएशन की बातें की जाएंगी तो आप प्लस के जगह केवल माइनस लगा लेंगे। मतलब कि आप क्या करेंगे, पॉपुलेशन टू इयर्स एगो लिख लेंगे। पॉपुलेशन टू इयर्स अगो, दो साल पहले जो आपका पॉपुलेशन था वो क्या था, तो बासठ हजार पाँच सौ। देख ले बच्चा, समझ ले, यहाँ पे समझ में आ जाएगा। अच्छा, रेट ऑफ डिक्रीज, अब यहाँ पे डिक्रीज की कहानी है। रेट ऑफ डिक्रीज यानी कि आपको पहले का पॉपुलेशन पता है और उसमें डिक्रीज हो रहा है। बेसिकली होता यह है कि पॉपुलेशन वगैरह बढ़ता है, बट यहाँ पे आपका पॉपुलेशन क्या हो रहा है कि डिक्रीज हो रहा है। तो रेट ऑफ डिक्रीज कितना है, तो फोर परसेंट आपका डिक्रीज है। तो अब प्रेजेंट पॉपुलेशन क्या है, तो प्रेजेंट पॉपुलेशन आपका कैसे निकलेगा, तो ठीक आप फॉर्मूला लगा लेंगे कौन सा, तो compound interest वाला, लेकिन थोड़ा सा कुछ बातों का ख्याल रख के। देखिए आप बोलोगे P into one plus R by hundred to the power N होता है, तो प्रिंसिपल आप यहाँ पे क्या मान लोगे, बासठ हजार पाँच सौ, ठीक है, और one plus R by hundred, लेकिन पॉपुलेशन हर साल घट रहा है, इसीलिए आप बोलेंगे वन माइनस आर बाई, यहाँ पे अब प्लस नहीं लगाओगे, अब यहाँ पे क्या करोगे, माइनस करोगे, तो one minus R by hundred यानी कि फोर बाई हंड्रेड और टू दी पावर टू, यहाँ पे दो साल पहले का था और अभी हम लोग क्या कर रहे हैं कि प्रेजेंट का पॉपुलेशन निकाल रहे हैं। क्यों प्रेजेंट का निकाल रहे हैं, क्योंकि यहाँ पे प्रेजेंट का निकालना चाहिए बोल रखा है। तो प्रेजेंट का पॉपुलेशन निकालने के लिए आप केवल यहाँ पे माइनस कर देना, और अगर आपको बोले कि बढ़ेगा, ठीक है, तो प्लस करना, और यहाँ पे घटने के लिए हम लोग माइनस कर लेते हैं। जल्दी से सॉल्व कर लो बासठ हज़ार पाँच सौ को। बोलोगे सर ये तो पच्चीस से गया, पच्चीस से कहीं पच्चीस और में से एक जाएगा तो ये हो जाएगा चौबीस बाई पच्चीस, और चौबीस बाई पच्चीस का स्क्वायर है, यानी कि आप क्या करोगे चौबीस बाई पच्चीस को दो बार मल्टीप्लाई कर लोगे। देखो पच्चीस का स्क्वायर छः सौ पच्चीस ये गायब हो गया, डबल जीरो बचा, तो आप बोलोगे चौबीस का स्क्वायर सर पाँच सौ छिहत्तर होता है, और उसमें अपन क्या करेंगे डबल जीरो लगा देंगे, यानी कि सत्तावन हज़ार छः सौ आपका प्रेजेंट में पॉपुलेशन आ जाएगा। बोलिए क्लियर हो गया क्या, समझ में आया? बढ़िया बढ़िया, इसी तरीके से आपको करना चाहिए और समझना चाहिए। अब आप देखेंगे कि यहाँ पे चीज़ें आ गई, तो यहीं पे आप क्या करेंगे, एक फॉर्मूला भी आप लिख लेंगे, और वो डिक्रीज्ड वैल्यू अगर आपसे पूछा जाए यहाँ पे कि डिक्रीज्ड वैल्यू बताओ कि इतना साल इतना अभी ये है, मान लेते हैं कि अभी पाँच हज़ार पॉपुलेशन है, दो साल बाद हमारा डिक्रीज होकर के क्या हो जाएगा, तो डिक्रीज वैल्यू के लिए आप यहाँ पे फॉर्मूला क्या लगाएंगे, P into one plus R by hundred नहीं करेंगे, यहाँ पे one minus R by hundred और टू दी पावर एन कर लेंगे। ये वाला आपके लिए फॉर्मूला हो गया। और क्या है कि डिक्रीज वैल्यू बोले या डेप्रिसिएट वैल्यू बोले, डेप्रिसिएट भी बोलेगा तो आपका यही वाला फॉर्मूला लगेगा, डेप्रिसिएटेड वैल्यू।
डेप्रिसिएटेड वैल्यू, ठीक है। ये दोनों केस में आप क्या करेंगे तो डियर स्टूडेंट यही वाला फॉर्मूला लगाएंगे, निगेटिव वाला। अच्छा, इसको आप शॉर्टकट भी कर सकते थे, कोई दिक्कत की बात नहीं थी। देखो अभी इतना है बासठ हज़ार पाँच सौ है। देखो स्मार्ट अप्रोच मैं यहीं पे बता दूं क्या, बिल्कुल यहीं पे मैं आपको स्मार्ट अप्रोच बता देता हूं। आपको अगर परसेंटेज आता है तो आप यहाँ से बहुत इजी वे में कह सक, कर सकते हो। इजी वे में क्या कर सकते हो तो देखना, अभी जो आपकी वैल्यू है वो कितनी है, बासठ हज़ार पाँच सौ है। तो आप यहाँ पे बोलोगे कि सर देखिए बासठ हज़ार पाँच सौ वैल्यू है, हर साल चार परसेंट घटता है तो अगले साल चार परसेंट घट जाएगा तो केवल छियानवे परसेंट बचेगा। तो आप यहाँ पे छियानवे परसेंट निकाल लेना। एक साल और के आगे बढ़ना है तो बोलोगे अब तो सॉल्व करने पे इतना आएगा, जो भी सॉल्व करने पे आएगा आएगा, मैं सॉल्व नहीं करता हूँ, बिना सॉल्व किए रहने देता हूँ। फिर बोलूँगा अगले साल और बढ़ेंगे तो फिर चार परसेंट घट जाएगा, यानी इस पूरे का फिर हमें छियानवे परसेंट बचेगा, तो फिर छियानवे परसेंट हम यहाँ पे निकाल लेते हैं। अब देखो सॉल्व कर देते हैं। यहाँ पे आप बोलोगे कि सर आप सॉल्व करेंगे तो यहाँ पे चौबीस बार होगा और ये आपका पच्चीस बार में कट जाएगा, ठीक है। पाँच से बीस बार में कटेगा ना, पाँच से पाँच से बीस बार, चौबीस, चार से कितना बार में कटेगा, हाँ चार से पच्चीस बार में, चार से चौबीस बार में। यहाँ भी बोलोगे चार से चौबीस बार में, चार से पच्चीस बार में, पच्चीस का स्क्वायर छः सौ पच्चीस से ये खत्म हो गया। तो अब बोलोगे चौबीस का स्क्वायर सर पाँच सौ छिहत्तर होगा और डबल जीरो यहाँ है तो डबल जीरो लगा देना। बोल बेटा आया कि नहीं आया, बिल्कुल आ गया। स्मार्ट अप्रोच, आहा क्या मजा आ गया सर, आपने तो इसको धुआंधार ऐसे ही करके उड़ा दिया। बिल्कुल बिल्कुल ऐसे ही करके हमने यहाँ पे ख़त्म कर दिए। तो आपको अगर कल को ऑब्जेक्टिव बनाना होगा तो आप ऐसे ही बना देना, अरे हर साल चार परसेंट घटता है यार, तो चार परसेंट घटता है तो नाइन्टी सिक्स परसेंट ही बचेगा ना, उतना क्यों करने का फॉर्मूला में ऑब्जेक्टिव बनाना है तो छियानवे परसेंट छियानवे परसेंट दो बार निकाल दो ना, वही तो आपका आंसर आ जाएगा। तो इतनी छोटी सी तो बात थी, तो I think आपको समझ में आ गया होगा। अच्छा सर इस lecture का पीडीएफ कहाँ मिलेगा? हाँ बिल्कुल पीडीएफ मिलेगा। ये जो पीडीएफ मिलेगा ना वो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, जैसे ही क्लास खत्म होगा वो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। रुक जाओ मैं अभी सेव ही कर लेता हूँ, ठीक है। यहाँ पे मैं ई ड्राइव में सेव कर देता हूँ और कहाँ पे कुछ नहीं, यहीं पे डायरेक्ट सेव कर देता हूँ। क्या लिख देता हूँ, compound interest. लो भैया मैं लिख देता हूँ compound interest lecture two, yes lecture two, ये मैं सेव कर देता हूँ। और मैं क्या करूँगा कि एग्जैक्टली जैसे ही lecture ख़त्म होगा तो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इस पूरे के पूरे पीडीएफ का लिंक डाल दूंगा, वहां से आप जाएंगे वो आपको टेलीग्राम पर लेकर के चला जाएगा और वहां से आप डाउनलोड कर लेंगे। अगर आपके मोबाइल में एप्लीकेशन टेलीग्राम नहीं है तो टेलीग्राम ठीक व्हाट्सएप के जैसा होता है, प्ले स्टोर में जाकर के टेलीग्राम को डाउनलोड कर लें। व्हाट्सएप जैसे रजिस्टर्ड करते हैं, अपना नंबर दें, आपका टेलीग्राम बन जाएगा।
और जैसे टेलीग्राम में व्हाट्सएप वगैरह किया जाता है, बातें होती है, वैसे ही टेली व्हाट्सएप में जैसे होती है वैसे ही टेलीग्राम में होती है। तो टेलीग्राम का ही लिंक हम देंगे क्योंकि टेलीग्राम पे ही पीडीएफ को रखा जा सकता है। ठीक है, क्लियर हो गया यहाँ तक की बातें। तो चलो, अगर यहाँ तक की बात क्लियर हो गया तो आप ये वाला फॉर्मूला याद रखेंगे। कौन सा फॉर्मूला आप याद रखेंगे? तो डियर स्टूडेंट, इसको हम थोड़ा सा लेकर के चलते हैं ना, कहीं और लेकर के चलते हैं, नेक्स्ट पेज पे लेकर के चले जाते हैं, क्योंकि आपको ये हौच पौच हो जा रहा है और आप ये नहीं समझ पा रहे हो कि ये फॉर्मूला का क्या वैल्यू है, तो इसीलिए मैं यहाँ पे इसको रख देता हूँ। लो भैया, ये आपका स्मार्ट अप्रोच बन गया। अब हम एक क्वेश्चन को ले लेते हैं और देखते हैं कि और कैसे क्वेश्चन आ सकते हैं। तो देखो, एक मोटरसाइकिल है, क्या है बच्चों? तो एक मोटरसाइकिल है, ए मोटरसाइकिल is bought, उसको हमने खरीदा और यहाँ पे उसको कितने में खरीदा, तो आप यहाँ पे सुन लेंगे, bought at rupees, at rupee कितने में हमने उसको खरीदा, तो एक लाख साठ हजार रुपये में खरीदा। कुछ ज़्यादा महंगा हमने नहीं खरीद लिया, हाँ? <laughs> एक लाख साठ हजार रुपए में एक मोटरसाइकिल को खरीदा। इट्स वैल्यू डिप्रिसिएट, इतना महंगा खरीदोगे तो इसका वैल्यू कमेगा ही कमेगा। इट्स वैल्यू डेप्रिसिएट, डेप्रिसिएट कहने का मतलब ये हो गया डियर स्टूडेंट कि उसका वैल्यू धीरे धीरे घटता है। तो its value depreciate at the rate of, at the rate of, rate of किस रेट से, तो दस परसेंट के रेट से घटता है। बहुत अफसोस है, इतना महंगा मोटरसाइकिल भी खरीद लिया और इसका रेट दस परसेंट घटता जा रहा है, वो भी पर एनम हर साल दस परसेंट इसका रेट घट जाता है। बहुत शौक में है। तो फाइंड इट्स वैल्यू आफ्टर, तो यहाँ पे बोला जा रहा है कि फाइंड इट्स वैल्यू, तो आपको निकालना है वैल्यू आफ्टर टू इयर्स। बताओ डियर स्टूडेंट, दो सालों के बाद में इसका वैल्यू क्या होगा? तो आप बोलोगे सर निकालना बहुत ईजी है, हमें वैल्यू घट रहा है ना, तो हम माइनस वाला फॉर्मूला लगा देंगे, निकल जाएगा। वैल्यू ऑफ मोटरसाइकिल, यहाँ पे आप लिखेंगे कि value of motorcycle, value of motorcycle, motorcycle after two years, दो सालों के बाद में, देखो घट रहा है ना, इसीलिए हम लोग माइनस वाला लगाएंगे। आफ्टर टू इयर्स। आप बोलेंगे कि सर इसको निकालने के लिए principal P into one plus R by hundred नहीं करेंगे, P into one minus R by hundred करेंगे। तो यहाँ पे प्रिंसिपल कितना हो जाएगा, तो आप बोलेंगे कि एक लाख साठ हजार, ठीक है, एक लाख साठ हजार। अब one minus R by hundred, R कितना है टेन, तो टेन बाई आप हंड्रेड कर देंगे, आप पावर में टू करेंगे। एक साल के बाद पूछता तो आप पावर एक कर लेते, बस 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 हो गया हो गया हो गया। अब आप बोलेंगे सर ये जीरो से ये जीरो का खात्मा हो गया, दस दस में से एक जाएगा तो नौ बाई दस बचेगा। तो अपने को नेक्स्ट स्टेप में क्या करना पड़ेगा, कि नौ बाई दस को दो बार मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। क्यों भैया? क्योंकि देख रहे हो यहाँ पे टू है, पावर टू है, तो आपको स्क्वायर करना पड़ेगा। हाँ अच्छा, बी एम डब्ल्यू भैया, बी एम डब्ल्यू कार के बारे में बात कर रहे हो क्या? यहाँ पे देखो, आप बोलोगे सर इसको आप जीरो से जीरो, जीरो से जीरो आप हटा दो ना सर। अब आप क्या करो, नौ नौ इक्यासी और इक्यासी को सोलह से आप मल्टीप्लाई कर लेंगे। जैसे ही आप इसको मल्टीप्लाई कर लेंगे तो आपको ये पता चलेगा, सभी को आप एक साथ मल्टीप्लाई कर दो तो आपको one two nine six double zero answer आ जाएगा। बोलो, I hope कि आपको क्लियर हो गया होगा। अब बोलोगे सर इसका शॉर्टकट चाहिए, बिल्कुल शॉर्टकट है, एक लाख साठ हज़ार है ना, देखो इसका भी हम तुम्हें स्मार्ट अप्रोच दे देते हैं, शॉर्टकट दे देते हैं, आप इसको भी बहुत आसानी से सॉल्व कर लोगे। कैसे सॉल्व करोगे पता है, आप देखना। आप बोलोगे कि एक लाख साठ हज़ार रुपया सर इसका दाम है और हर साल दस परसेंट घटता है, अगले साल केवल और केवल नब्बे परसेंट इसका पैसा बच जाएगा, फिर उसके अगले साल भी क्या बचेगा, दस परसेंट घटता है यानी कि नब्बे परसेंट बचेगा। मेरे प्यारे बच्चे आपको क्या करना है, जीरो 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 एक दो तीन चार घटा देना है। अब क्या करना है, नौ नौ इक्यासी, इक्यासी को सोलह से आप मल्टीप्लाई करोगे तो वन टू नाइन सिक्स आएगा और डबल जीरो बैठा देना। लो भैया कितना आसान हो गया, बहुत आसान है सर, अगर हमें फॉर्मूला वार्मूला नहीं याद है तो बन जाएगा। चलो थम्स अप करके बताओ, थम्स अप करके बताओ अगर समझ में आ गया हो तो। आप जल्दी से हमें थम्स अप करेंगे एंड बताएंगे कि आपको क्लियर हुआ या फिर क्लियर नहीं हुआ। अगर क्लियर नहीं हुआ तो फिर मैं आपको फिर से बताऊंगा, और अगर क्लियर हो जाएगा तो फिर बताने की कोई ज़रूरत नहीं है अपने को। चलो, तो लगभग लगभग आपको जो एक्सरसाइज के कॉन्सेप्ट्स थे ना, वो सभी कॉन्सेप्ट्स क्लियर हो गए। चाहे आप एनसीईआरटी बुक बना रहे हो वहां से आप उठा के बना लीजिए, या फिर आप आर एस अग्रवाल का इलेवन ए इलेवन बी बना रहे हो तो इलेवन बी तक मैंने कॉन्सेप्ट्स को क्लियर कर दिया है, ठीक है। लेकिन आपको एक दो कॉन्सेप्ट और बाकी रह गए हैं। वो कौन से कॉन्सेप्ट बाकी रह गए कि सर अगर हाफ ईयरली होगा तो क्या करेंगे, और अगर सर हमारा हाफ ईयरली ना हो करके ये हमारा क्वार्टरली होगा तो क्या करेंगे। तो थोड़ा सा उस बात को भी हम लोग समझ ही लेते हैं। इंटरेस्ट कंपाउंडेड हाफ ईयरली, तो आप लोग यहाँ पे हेडिंग लगाएंगे interest compounded compounded half yearly, ठीक है। हाफ अर्ली कहने का मतलब क्या हुआ, तो आप यहाँ पे चीज़ों को समझेंगे। हाफ अर्ली कहने का मतलब कि सर आधे साल में ही जो है ना हमारे इंटरेस्ट को निकाल लेगा, अभी हाफ ईयर गुजरेगा ही मेरे इंटरेस्ट को निकाल लेगा। अब बोलेगा इंटरेस्ट को अब मेरे पैसा में जोड़ दो, अब तुम्हारा अमाउंट बढ़ गया, अब उस बढ़े हुए अमाउंट का फिर आधे साल में आपको देना है। नहीं क्लियर हो रहा है, आप इस बात को यहाँ पे समझेंगे। मान लेते हैं कि मैंने सौ रुपया किसी से लिया, ठीक है, ये हमारा क्या हो गया डियर स्टूडेंट, प्रिंसिपल हो गया। अब सुनो, अब मैं इसका सिंपल इंटरेस्ट निकालता हूँ, Compound Interest निकालता हूँ, चलो compound interest निकालता हूँ। अगर पर एनम होगा तो एक साल बाद इसका अगर रेट हमारा दस परसेंट है, रेट कितना है दस परसेंट है, तो आप बोलेंगे कि एक साल बाद जो है सर आप इसको क्या करेंगे, तो after one year, after one year एक साल बाद आप कितना इसको देंगे पैसा बढ़ा करके, तो एक सौ का दस परसेंट निकालोगे तो आपको आएगा दस रुपया। आप दस रुपया यहाँ पे Compound Interest निकाल के दोगे। अगर यहाँ पे कंपाउंडेड अर्ली होगा तो एक साल में, अब दूसरे साल में देना होगा तो फिर क्या करोगे कि एक सौ में दस को ऐड कर दोगे, बोलोगे कि एक सौ दस रुपया जो है ये हमारा प्रिंसिपल हो गया सेकेंड ईयर के लिए, और हमारा रेट तो दस परसेंट है ही सर, तो दो साल के बाद में इसका दस परसेंट देना होगा, यानी Compound Interest अब ग्यारह रुपया और देना होगा, तो ग्यारह रुपया आप इसमें जोड़ देना, तो आप बोलोगे कि अब एक सौ इक्कीस रुपया लौटाना पड़ेगा, बट मैं एक ही साल की बात कर रहा हूँ। अब यहाँ पे देखो, अब अगर कंपाउंडेड अर्ली ना हो के हाफ अर्ली हो, हाफ अर्ली में क्या होगा पता है, हाफ अर्ली में आपको सिक्स मंथ और सिक्स मंथ दो, दो टर्म में बट जाएगा। सिक्स मंथ और six month, six month six month कहने का मतलब ये हो गया कि आप सुनना, सिक्स मंथ में आप क्या करेंगे डियर स्टूडेंट, तो बोलोगे सिक्स मंथ में देंगे तो हम दस परसेंट पैसा थोड़ी देंगे, रेट हम दस परसेंट नहीं लगाएंगे, इसका आधा लगाएंगे, तो बोलोगे पाँच परसेंट रुपया देंगे, तो आप बोलोगे एक सौ का पाँच परसेंट कितना हो जाएगा, पाँच रुपया आप दोगे। अब बोलेगा कि नहीं अब इसको एक सौ पाँच रुपया आप बना लो, आप छः महीना में लौटाते तो एक सौ पाँच रुपया हमें लौटाते, तो अब एक सौ पाँच रुपया पे अगले छः महीना में इंटरेस्ट लगा के दो, तो दस परसेंट निकालोगे तो दस पॉइंट पाँच निकलेगा, पाँच परसेंट निकालोगे तो इसका आधा पाँच पॉइंट टू फाइव, तो यहाँ पाँच पॉइंट टू फाइव और बढ़ा के देना पड़ेगा, समझ रहे हो। तो दोनों को ऐड कर दो, तो आप क्या बोलोगे कि एक सौ दस पॉइंट टू फाइव लीजिए सर, हाफ ईयरली कर लिया तो उसको टू पॉइंट टू फाइव का फायदा हो गया, पॉइंट टू फाइव का फायदा हो गया, इसलिए फायदा हो गया पॉइंट टू फाइव का, क्योंकि वो छः महीने पे ही ब्रेक कर दिया कि छः महीने पे मेरा कितना इंटरेस्ट आता, छः महीने पे तुम हमको लौटाने आता तो हमको इंटरेस्ट निकाल करके देता कि नहीं देता। मान लो कि तुम छः महीना पे हमको लौटाने चले आए, हमारा इंटरेस्ट छः महीना में कितना निकलेगा वो निकाल करके हमको जोड़ दो, तो वहाँ निकाल करके तुम जोड़े तो क्या हो गया, पाँच रुपया तुम्हारा इंटरेस्ट निकला था छः महीना पे, एक सौ पाँच रुपया बन गया। तो बोला नहीं हमको तुम नहीं दो, तुम अपने पास ही रखो, लेकिन अब एक सौ पाँच रुपया पे अगले छः महीना में इंटरेस्ट देना। अभी तक तो तुम सौ रुपया का छः महीना तक इंटरेस्ट दिए थे, लेकिन छः महीना में मेरा पाँच रुपया इंटरेस्ट निकला ना, तो उस हम, उसको हमको जोड़ दो छः महीना में, ठीक है। और उसके बाद अगले जो छः महीना होगा उसमें एक सौ पाँच रुपया का इंटरेस्ट देना। तुम कहना अरे बाबा ये क्या हो गया हमारे साथ, अब तो ये एक साल में नहीं लेकर के बोल रहा है छः महीना पर ही लेंगे। और सबसे खतरनाक तो तब होगा जब आपका क्वार्टरली आएगा। क्वार्टरली में क्या बोलेगा, नहीं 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 अब तीन तीन महीना का बांट दो, तीन तीन महीना पे तुम हमको इंटरेस्ट निकाल निकाल करके जोड़ लेना, उसके बाद हमको देना। लो भाई ये तो और कहानी खतरनाक हो जाएगा।
तो क्वार्टरली लगाने में लेने वाले को ज़्यादा मजा आता है और देने वाले को कम मजा आता है, समझे बात? ये बात आपको समझ के रखना पड़ेगा, लेने वाले और देने वाले का। तो लेने वाले को मज़ा इसलिए ज़्यादा आता है क्योंकि उसको बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट मिल जाते हैं और देने वाले को ज़्यादा देना पड़ता है, इसलिए हालत ख़राब हो जाती है। ओ शिट, कर्ज में डूब गए, मेरे ऊपर बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट हो गया, अब कैसे होगा, हे भगवान भला करे हमारा। हाँ <laughs> भैया मेरे, ये सबसे पहले तो ना ब्याज लो ना ब्याज दो, इसका बाइकाट करो। भैया किस बात का ब्याज देंगे, आपके पास है, हमको मदद कर दीजिए, हम आपके मदद, आप हमको मदद कीजिएगा, हम आपके मेहरबान रहेंगे, शुक्रगुजार रहेंगे, ठीक है। हमारे पास पैसा है, आप ले लीजिए, कोई इंटरेस्ट विंटरेस्ट नहीं लगेगा। तो ना इंटरेस्ट लेना चाहिए ना इंटरेस्ट देना चाहिए। लेने वाले लोग मज़े करते हैं और, अ, अ, जो जिसको दिए गए हैं वो लोग की तो हालत खराब हो जाती है। <laughs> अरे नहीं, कोई नहीं। देखो तो अब हमें यहाँ पे क्या करना पड़ेगा डियर स्टूडेंट, ये तो मैंने आपको समझाया है ना, तो इसको मैं समझा दिया। तो एग्जैक्टली यहाँ पे देख लो क्या करते हैं, इसको हटाते हैं, हटा करके आ, आ, अब हम यहाँ पे हेडिंग लगा देते हैं compound interest compounded half yearly. आपको उतना सोचना नहीं है, आपको थोड़ा सा सोचना है और बन जाएगा। इंटरेस्ट कंपाउंडेड, कंपाउंडेड हाफ अर्ली, ठीक है। जब हाफ अर्ली होगा तो आप ऐसा सोचोगे, जो एग्जैक्टली रेट होगा ना, रेट को आप क्या करना कि रेट को हाफ कर देना। रेट एग्जैक्टली क्या हो जाएगा आपका, तो रेट हाफ हो जाएगा। मान लेते हैं कि प्रिंसिपल जो है वो हमारा पी है, प्रिंसिपल क्या है डियर स्टूडेंट, तो प्रिंसिपल आपका पी है, और रेट क्या है आपका, तो रेट जो है वो एग्जैक्टली पर एनम कितना है, तो R percent per annum. Per annum का रेट आपको दिया हुआ है, एक साल का रेट दिया हुआ है आर परसेंट, और टाइम आपको क्या दिया गया है, तो टाइम आपको दिया गया है एन, ये नॉर्मली आपको दिया गया है। और अगर हाफ अर्ली की बात की जाएगी तो हाफ अर्ली के केस में क्या करना मेरे बच्चे, हाफ अर्ली के केस में आपको जो रेट निकलेगा, आप यहाँ पे ध्यान दे लेना, रेट को आप हाफ कर दोगे, रेट को आधा कर दोगे। बोलेगा दस परसेंट लेंगे तो पाँच परसेंट देना, क्योंकि आधा बोल रहा है ना, आधा साल में मांग रहा है, तो आप हाफ दे देना, यानी कि रेट को आप हाफ कर दोगे तो आर बाई टू परसेंट हो जाएगा, रेट हाफ कर देना। लेकिन टाइम को क्या करना, तो टाइम को दुगुना कर देना, टाइम को क्या करना, दुगुना कर देना। तो आप यहाँ पे टाइम को क्या करोगे डियर स्टूडेंट, तो आपको यहाँ पे टाइम को टू एन ईयर्स कर देना पड़ेगा, टू एंड हाफ ईयर्स। यानी कि देखो एक साल में छः छः महीने, हाफ ईयरली मतलब कि छः छः महीना, तो एक साल में छः छः महीना का कितना बार, अ, सर्कल साइकिल बनेगा, तो बोलोगे दो साइकिल बनेगा, छः छः महीने का दो साइकिल बनेगा सर एक साल में।
हम बोलेंगे कि हाफ ईयरली हम तुमसे इंटरेस्ट लेंगे, तुमको दो साल में देना है पैसा, तो तुम बोलो कि छः छः महीने का कितना साइकिल बनेगा दो साल में, तो तुम बोलोगे छः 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 छः, एक साल में सर दो छः महीने का दो साइकिल बनता है, तो दो साल में छः महीने का चार साइकिल बनेगा। इसीलिए कहा जाता है कि अगर आपको टाइम टू इयर्स दे तो टाइम में आप टू से मल्टीप्लाई कर दोगे तो देखो यहाँ पे आपका टाइम छः बन जाएगा, चार बन जाएगा, और यही चार साइकिल हाफ ईयरली वाला होगा। इसीलिए कहा जाता है कि आपको यहाँ पे दुगुना कर देना है। समझ में आ रहा है क्या? तो ठीक है, तुम बोलोगे सर इतनी बात तो मुझे समझ में आ गया कि हम लोग रेट को हाफ ईयरली में आधा कर देंगे और टाइम को दुगुना करेंगे, बट आप ऐसा कीजिए कि कोई एक क्वेश्चन ले लीजिए और क्वेश्चन लेकर के हमें समझाइए ताकि हमें अच्छे से समझ में आए। तो अब ये देखो प्यारे बच्चों, आपके सामने क्वेश्चन है, फाइंड the compound interest. आपको यहाँ पे compound interest निकालना है, लेकिन compound interest कब निकालना है, तो क्वेश्चन दिया गया है किस रुपया पे निकालना है, तो एग्जैक्टली पंद्रह हजार छः सौ पच्चीस रुपया पे निकालना है। कितने दिनों के निकालना है, तो यहाँ पे वन एंड हाफ ईयर्स के लिए निकालना है, ठीक है। और एट द रेट यहाँ पे कितना पे है, तो at eight percent, eight percent per annum. यहाँ पे देखो रेट कभी भी पर एनम दिया होगा, एक साल का दिया होगा। वेन कंपाउंडेड हाफ ईयरली, ये जो बच्चा नहीं देखेगा उसका आंसर गलत आ जाएगा। इसीलिए आपको क्या करना चाहिए कि क्वेश्चन बनाते समय आपको लास्ट में चेक करना चाहिए कि यहाँ पे हाफ ईयरली बोला गया है या फिर क्वार्टरली बोला गया है या एनुअली बोला गया है। तो बोला है कंपाउंडेड हाफ ईयरली, तो मेरे को ये पता चल गया कि प्रिंसिपल जो होगा वो एग्जैक्टली यहाँ पे क्या है, तो पंद्रह हजार छः सौ पच्चीस है, तो पंद्रह हजार छः सौ पच्चीस कर लेंगे। अब यहाँ पे आप मेरे बच्चे ध्यान दे लेना, रेट आपको यहाँ पे क्या दिया गया है, तो रेट आपको एट परसेंट क्वेश्चन में जितना दिया गया है उतना आप लिख लो, कोई दिक्कत की बात नहीं है। लेकिन अब आप यहाँ पे बताना कि जब रेट एट परसेंट पर एनम दिया हुआ है, क्या दिया हुआ है, पर एनम दिया हुआ है, लेकिन आपको रेट को तो आधा करना पड़ेगा, तो हाफ ईयर में कितना रेट हो जाएगा, तो इज इक्वल्स टू लिखोगे एट बाई टू, आधा कर दोगे, आधा करोगे तो आप बोलोगे कि सर इज इक्वल्स टू चार परसेंट पर हाफ ईयर हो जाएगा। बोलो बच्चों समझ में आया कि नहीं आया? बिल्कुल समझ में आ गया होगा आपको, इसीलिए हम लोग हाफ ईयरली के लिए रेट आधा कर लेते हैं। अब यहाँ पे बोलोगे कि सर टाइम हमें क्वेश्चन में क्या दिया गया है, तो टाइम दिया गया है one integer one by two years. बोलो बच्चों, तो अब आप बोलोगे कि सर इसको अगर हम इम्प्रॉपर फ्रैक्शन में बदलते हैं तो क्या होगा, तो बोलोगे दो इकाई दो और एक तीन हो जाएगा सर, यानी कि थ्री इयर्स बचेगा। तो अब यहाँ पे थ्री को मैंने क्या बोला, बोला सॉरी थ्री बाई टू हो जाएगा, थ्री बाई टू। मैंने क्या बोला कि ये थ्री बाई टू क्या है, टाइम, टाइम आपको सालाना दिया होता है, आपको क्या करना पड़ता है, कितने हाफ ईयर्स होंगे, तो मैंने बोला दो से डिवाइड दिया है तो यहाँ पे दो से मल्टीप्लाई कर देना, तो थ्री बाई टू में आप दो से मल्टीप्लाई कर लोगे ना तो ये इतना हाफ ईयर्स निकल जाएंगे। आपको यहाँ पे लिखना पड़ेगा कि ये हमारे हाफ ईयर्स हैं, दो से दो गया तो आप बोलोगे कि सर थ्री हाफ ईयर्स निकल के चले आए। लो भैया अब आप यहाँ से बहुत आसानी से अमाउंट निकाल लोगे। अमाउंट बराबर principal into one plus R by hundred to the power N हो जाएगा। अब आप बोलोगे प्रिंसिपल के जगह कितना है, तो पंद्रह हजार छः सौ पच्चीस है और इंटू में one plus R by hundred, तो वन प्लस अब नया वाला रेट क्या निकला है, तो नया वाला रेट फोर निकला है तो फोर बाई हंड्रेड कर लेना। नया वाला टाइम क्या निकला है, तो नया वाला टाइम तीन निकला है तो तीन कर लेना। अब आप सॉल्व कर देना, आपका आंसर आ जाएगा। बोलो समझ में आया कि नहीं? आप कहेंगे सर आप समझाएं और मुझे समझ में नहीं आया, ऐसा तो हो नहीं सकता है। ऐसा हो सकता है अगर क्वेश्चन की लेवल बड़ी हो जाए तो आपको नहीं भी समझ में आए। तो ब-, सभी बच्चे कमेंट करके हमें प्यार से बताइए कि ये सर बातें क्लियर है, समझ में आ चुका है। तो अब आप यहाँ पे जल्दी से फटाफट से सॉल्व कर दोगे तो बोलोगे सर यहाँ पे सॉल्व करना तो बहुत आसान है, हमें क्या करना होगा, चार से पच्चीस, पच्चीस से कहीं पच्चीस और पच्चीस में एक जोड़ेंगे तो सर ये छब्बीस बाई पच्चीस हो जाएगा। लेकिन इसका पावर क्या है, तीन है, तो पावर तीन है तो सर हम इसको तीन बार मल्टीप्लाई कर देंगे, छब्बीस बाई पच्चीस, छब्बीस बाई पच्चीस और छब्बीस बाई पच्चीस कर लेंगे। बोलो बच्चों समझ में आया कि नहीं आया? आप बोलेंगे सर बिल्कुल समझ में आ चुका है, हे हे हे। देखो यहाँ पे, अब यहाँ पे आप क्या करेंगे कि पच्चीस से उड़ा देंगे। किसको आप पच्चीस से उड़ा देंगे, तो आप पच्चीस से ये कटने वाला सब है, आप ध्यान से देख लेना ना कट जाएगा। पच्चीस का स्क्वायर छह सौ पच्चीस और छः, छह सौ पच्चीस का स्क्वायर आप करोगे ना तो फाइनली ये सब कट जाएगा। पाँच पाँच से पहले उड़ा दो और सबको उड़ाओ पुड़ा के कटम पुटिम करके आप यहाँ पे क्या लेकर के आ जाओगे, तो बोलोगे सत्रह पाँच छिहत्तर हो जाएगा। अगर आपको लगता है कि नहीं सर हमें तो यहीं पे दिक्कत होता है, आप इसी स्टेप को छोड़ करके जा रहे हैं सर, अब हमारा क्या होगा, हमारा तो कुछ नहीं होगा, यहीं पे हमको दिक्कत होता है, इतना बड़ा बड़ा नंबर देख करके हम घबराने लगते हैं, लगता है कि अब हमसे मैथ नहीं हो पाएगा, हम रोने लगते हैं सर, मम्मी हमें चुप कराती है, फिर जा कर के हम मान जाते हैं सर, उसके बाद हम सॉल्व करते हैं तो सच्ची में मेरा न-, आ जाता है सॉल्यूशन, उसके बाद हमको कॉन्फिडेंस बढ़ता है। <laughs> देखो देखो यहाँ पे कैसे किया जाता है, पच्चीस का टेबल नहीं याद है ना तो तुम्हें तो इसको पाँच से कटाओ, पाँच पच्चीस पच्चीस, और इसको भी पाँच से कटा दो, पाँच तीन पंद्रह, पाँच इकाई पाँच और बारह है ना, तो पाँच दूना दस, फिर पाँच पच्चीस पच्चीस, फिर आप प-, पाँच से कटा दो तो पाँच छः तीस और पाँच दूना दस और पाँच पच्चीस पच्चीस, फिर आप पाँच पच्चीस पच्चीस कर दो और यहाँ पे पाँच, पाँच इकाई पाँच और यहाँ पे बारह, पाँच दूना दस और पाँच पच्चीस पच्चीस। फिर आप बोलोगे कि सर ये पाँच से फिर कट जाएगा, तो ये पच्चीस बार में, ये पच्चीस से ये पच्चीस कट जाएगा, यानी कि आप देखो नीचे कुछ नहीं बचा, ऊपर भी कुछ नहीं बचा। तो फाइनली अब आप यहाँ पे क्या करोगे, छब्बीस का स्क्वायर, छब्बीस का स्क्वायर छः सौ छिहत्तर होता है, छः सौ छिहत्तर में छब्बीस से मल्टीप्लाई कर लेना, इतना आपका आंसर आ जाएगा। बोलो समझ में आ गया क्या? बात ऐसी है ना कि अगर हाफ ईयरली पूछे तो आपको क्या करना है कि रेट को आधा कर देना है, लेकिन टाइम को दुगुना कर देना है। टाइम ऑलवेज दुगुना करेंगे बच्चों, ठीक ना, नहीं तो फिर आपको दिक्कत आ जाएगा। बोलो क्लियर हो गया? अगर क्लियर हो गया तो फिर मैं आगे बढ़ जाऊंगा। आपको टाइम इसी तरीके से अलग-अलग करके दे देगा, तो जब टाइम अलग-अलग करके दे देगा तो फिर घबराना और टेंशन किस बात का लेना है, ठीक है। चलिए अब हम क्या करते हैं ना कि कंपाउंडेड क्वार्टरली, ये लास्ट कॉन्सेप्ट होगा, फिर आपका compound interest खत्म हो जाएगा। तो हम यहाँ पे हेडिंग लगा लेते हैं कंपाउंडेड क्वार्टरली। चलिए आप लोग भी लगा लेंगे, हम यहाँ पे पीडीएफ डाल देंगे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप वहाँ से पीडीएफ बना लोगे। इस वाले lecture का तो पीडीएफ डाल दूंगा, लेकिन पिछले वाले lecture का पीडीएफ नहीं है अपने पास, वो एप्लीकेशन बंद हो गया था जिसके वजह से पीडीएफ नहीं हो पाया था, इसीलिए क्लास को रोकना भी पड़ा था। तो अब आप यहाँ पे देख लो, कंपाउंडेड क्या करोगे, compounded quarterly, interest compounded, interest compounded quarterly. जब क्वार्टरली होगा तो अब आपको यहाँ पे एक दो बात का ध्यान रखना है कि पहले आपका प्रिंसिपल जो है वो पी है, पहले आपने क्या मान रखा है बेटा, प्रिंसिपल को आपने मान रखा है पी, प्रिंसिपल आपने क्या मान रखा है पी। उसके बाद आपने रेट मान रखा है, तो रेट है R percent per annum, per annum कहने मतलब एक साल में हम इतना रेट देंगे। तो आपको यहाँ पे क्या करना है ना कि जब आप हाफ ईयरली क्वार्टरली निकालोगे तो बताएंगे, पहले सुनो, टाइम आपको यहाँ पे दिया हुआ है और वो भी टाइम यहाँ पे क्या दिया हुआ है, तो एन ईयर्स दिया हुआ है, एन ईयर्स दिया हुआ है। अब वो एन कुछ भी हो सकता है, दो तीन चार पाँच। अब यहाँ पे देखो जब क्वार्टरली की बात आएगी तो आप क्या करना, प्रिंसिपल तो वैसे ही रहेगा, रेट जो आपको हो जाएगा ना वो एग्जैक्टली रेट में आप चार से डिवाइड दे देना। क्वार्टर कहने का मतलब कि फोर्थ पार्ट होता है। क्वार्टर कहने का मतलब कि देखो अगर ये है तो क्वार्टर बोले तो ये ये आपका इतना हो जाएगा, ये हो गया आपका क्वार्टर, यानी कि वैसे वैसे चार टुकड़े मिल करके कंप्लीट बनाएंगे। तो क्वार्टरली जब आपसे बोला जाएगा तो आपको रेट में कितना से डिवाइड देना है, तो रेट में आपको चार से डिवाइड देना पड़ेगा। तो आप बोलेंगे रेट जो हो जाएगा सर वो आर बाई फोर परसेंट होगा, बोलो रेट में चार से डिवाइड दे लोगे। और उसी तरीके से अगर टाइम की बातें की जाएंगी तो टाइम आपको क्या करना पड़ेगा, चार से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, ठीक है। तो अब आपका जो टाइम हो जाएगा वो फोर इंटू एन होगा। अगर तीन साल के लिए बोलेगा तो उसमें क्वार्टरली देखो हर एक साल में चार क्वार्टर होते हैं तो तीन साल में बारह होंगे, इसीलिए आपको चार से मल्टीप्लाई करने को बोला जाता है। तो टाइम आप ऐसे कर लोगे और इस तरीके से आप बनाओगे तो अब आपका बन जाएगा। तो ये रहा आपका पूरा का पूरा कंप्लीट compound interest. अब जितने भी compound interest के एक्सरसाइज हैं इलेवन ए बी सी, अगर आर एस अग्रवाल की बात करो तो और एन सी आर टी की बात करो तो उसमें जितने भी सारे एक्सरसाइज हैं वो सभी के सभी एक्सरसाइज अब आपसे बन जाएंगे। I hope कि आपको समझ में आ गया होगा। मैं इसको सेव कर लेता हूँ और इसको एग्जैक्टली थोड़ा सा पीडीएफ भी बना लेता हूँ। नहीं, यहाँ पे देखना, मैं इसको प्रिंट भी कर लेता हूँ। आ, क्या लिख दूँ, लिख देता हूँ compound interest class eight, class eight compound compound interest. देखो बच्चों, देखो इसी तरीके से सेव होता है compound interest lecture two L two, ठीक है। तो एग्जैक्टली मैं इसको सेव कर लिया, कहाँ पे, डेस्कटॉप पे सेव हो रहा है, मैंने इसको सेव कर लिया है। और अब जो है ना वो अभी जस्ट जस्ट तुरंत मैं डाल दूंगा, आप वहां से जाकर के टेलीग्राम से डाउनलोड कर लेंगे पीडीएफ और नोट्स बना लेंगे। लेकिन अगर आपने अगर इससे पहले वाले lecture को नहीं देखा होगा तो आप ज़रूर इससे पहले वाले lecture को देख लीजिएगा। और सभी बच्चों से रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ जितने भी एक्सरसाइज हैं उनके सभी क्वेश्चंस को बना लेंगे और आप कमेंट करके हमें ज़रूर बताइएगा क्लास के बाद में कि आपको पढ़ने में कितना मज़ा आया, कैसा लगा। और अपने फ्रेंड के साथ ज़रूर शेयर कर देना। आपका फ्रेंड देखे या ना देखे उसकी मर्जी है, आप तो अपना काम कर लिए कि अपने फ्रेंड्स को अच्छे से आपने पढ़ाई किया तो सोचा कि अपने फ्रेंड्स को भी बता देना चाहिए, उनको भी शेयर कर देना, वो लोग देखे नहीं देखे उससे मैटर नहीं है, आपने तो भेज दिया, बहुत हो गया। तो फिर हम लोग मुलाकात करते हैं अब नेक्स्ट संडे को, देखते हैं कौन से चैप्टर को पढ़ाएंगे। Compound interest अब आपका कंप्लीट हो चुका है, उसी तरीके से कोई चैप्टर को लेकर के आते रहेंगे और live हम लोग पढ़ते रहेंगे तो मज़ा आएगा करने में, ठीक है। तो चलिए भैया आज की कहानी को हम लोग यहीं तक रखते हैं, फिर आपकी और मेरी मुलाकात होगी नेक्स्ट संडे को। आप सबको लव you रहेगा। Okay bye.